यहाँ पर लिख दीजिए आज का टोपिक जो है वो क्या है गुड़ा की संक्रियाएं यानि मल्टिप्लिकेशन आप्रेशन ओके ठीक है इसको मैं ऐसे भी लिख देता हूँ मल्टिप्लिकेशन ओप्रेशन तो यह सब हम लोग आज पढ़ेंगे इस कलास में ठीक है अब इसमें क्या पढ़ेंगे ध्यान देना बिल्कुल ही बहुत ही प्यार से देखना है बहुत सारी प्रपर्टी होती इनकी कमुटेटिव ला और डिस्ट्रिब्यूटिव ला यह सब पढ़ने वाले हैं हिंदी में बोलें तो आप पढ़ोगे धर्म के बारे में जैसे तो सबसे पहले आप लोग हेडिंग लिखिए हमारे साथ में लिखते चलिए सबसे पहले हेडिंग डालिए गुड़न संक्रिया का करम बिनिमिये नियम गुड़न संक्रिया का करम बिनिमिये नियम ठीक है यह बताएए उपर एकदम क्लियर दिखत आए ना ऐसा तो नहीं कि कम दिख रहा है मार करने स्याही वगएरा भर लूँ और क्या बता देना अगर कड़बड दिखेगा तो लिखिए गुड़न संक्रिया का इंगलिस में भी बताऊंगा आभी थोड़ा सा सब्र बना के रखिए करम बिनिमे नियम सत्यों यह आपके डियलेट की परिक्षा में इससे रिलेटेड पूछा जा सकता है ठीक है पूछा जा सकता है कि गुड़न संक्रिया जो है वो करम बिनिमे नियम का पालन करती है यह नहीं करती है यह आप से पूछा जा सकता है ठीक है समझ रहे हो न आप लोग तो आप लोग क्या कह रहे हैं पालन करती कि नहीं देखिए करम बिनिमे का मतलब आप लोग जान रहे हो कि नहीं इसको इंगलिस में बोलते हैं कमूटेटिव ला इंगलिस वाले लिख ले कमूटेटिव ला ओबर मल्टिप्लिकेशन कमूटेटिव ला ओबर मल्टिकेशन ठीक है ए नहा जी बिलकुल हाँ टेलीγοराम पर सारे कलास की लिंक आती है सायद सेर नहीं हुआ होगा तो कर दिया जाएगा देर सबीर चलिए आप लोग अपने अपनी किताबें कांपियां खोल लीजिए वैसे तो किताबी खोलो कांपी नहीं इस नियम के अनुसार दो या दो से अधिक संख्याओं का गुड़ा करते समय उनका करम परिवर्तित कर दिया जाए तो भी गुड़न फल वही प्राप्त होता है जो पहले प्राप्त हुआ था यानि हम कह सकते हैं कि गुड़न संक्रिया जो है वो क्या होती है करम बिनिमिय नियम का पालन करती है या फिर गुड़न संक्रिया पर करम बिनिमिय नियम लागू होता है कैसे उधारन देखिए पहले उधारन देखिए फिर मैं लिखवा दूँगा उदारन देखिए फिर मैं लिखवा दूँगा देखो भाईये जैसे साथ का अगर पांच में गुड़ा करें बाबू तो साथ पचे पैंतिस और इसी तरह से अगर हम इनका करम बदल दें पांच को पहले कर दें साथ को बाद में तब क्या होगा पैंतिस ही आएगा इनमें कोई फ़रक नहीं पड़ेगा ठीक़ है तो हम क्या कह सकते हैं हम कह सकते हैं कि गुडन संक्रिया जो है वो करम बिनमिय नियम का पालन करती है ऐसे कोई भी ले लीजी आप पलड के देखिए कोई फ़रक नहीं पड़ेगा आप 80 को गुड़ा करिए 4 से कितना आएगा 320 आएगा न या फिर आप 4 को 80 से गुड़ा करिए वही आएगा करके देख लीजिए ठीक है UPDL8 पर्थम सामेश्टर की बिल्कुल फ्री लाइफ क्लास राथ 10 बजे से 11 बजे तक अभी तुरन जुड़ जाएं यह आप लोग बोल दीजी अपने दोस्तों साथियों से मैंने तो टेली गरा में बेजने के लिए इसको लिखा भी ठीक है चलिए एक आप दो एक जमपल और देख लीजिए चाहे तो कुछ भी देख लीजिए आप एक और जैसे मानलो 18 का गुड़ा मैंने 10 में किया तो भी यह 180 आया वैसे बापु इनका सीरियल बदल दे अगर यह देखो तब ही 180 आयेगा हम कह सकते हैं कि करम बदलने से गुड़ा की क्रिया पर कोई परभाव नहीं पड़ता है अर्थाद गुड़न फल में कुछ बदला नहीं होता है तो हम यह भी कह सकते हैं कि गुड़न संक्रिया जो है वह वह गुड़न संक्रिया पर लागू होता है या फिर गुड़न संक् नीयम की परिभासा कहती है गुढण शंक्रिया का करम बिनिम्य नियम का सुन्लिजिए इस नियम के अनुसार यदि दो ऐसो ज दू स्याधिक संख्याओं का गुड़ा करते समय उनका करम बदल दियाम तो भी गुणफल वही प्राप्त होगा जो पहले प्राप्थ हुआ था यही कहलाती है गुड़न संक्रिया का करम बिनिमियनियम ठीक है समझ रहे ना आप लोग मुझे लग रहा लाइट कुछ जादा चमा करी इसलिए थोड़ा सा मैं धीमा करें देता हूं ठीक है डन आप सही है चलो तो यह पहला होगे आपका गुड़न संक्रिया का करम बिनिमियनियम जिसें इंगलीज में बोलते हैं कमुटेटिव लाइ अबर मल्टिपलिकेशन कमुटेटिव लाइं इंगलीज में वाले भी लिख लेंगे जिनको इंगलीज में लिखना है वह भी लिख लेंगे अगला heading डालिए इसका मैं English भी लिख दे रहा हूं अगर आप लोग कहें तो ठीक है ये बोलते हैं Commutative ला ठीक है Done ये भाई English है Commutative ला बोलते हैं अगला गुलन संक्रिया का साचर नियम लिख लीजी आप लोग अब मैं काहें लिखूं फाल पूरा गुलन संक्रिया का साचर नियम ये कौन सा नियम है इसके बारे में भी अध्यन करेंगे ध्यान दीजी आप सभी बहुत ही प्यार से समझे ना भाई कुछ सुनाई पढ़ रहा है क्या हवाई जहार जैसे जा रही लिखिये एसोसियेटिव ला है ये ये क्या है भीया एसोसियेटिव ला यानि की साचर नियम ठीक है आगे बढ़ें चलो कोई दिक्त किसी को नहीं ये क्या होता है देखिये इसमें थोड़ा सा लग है पहले उदारन समझेंगे उसके बाद हम आगे कुछ करेंगे ठीक है इसका एक साटकट में अगर फर्मूला में बता देता तो ज्यादा बहतर रहता इसका एक साटकट में फार्मूला है आप लिख लीजिए कि A गुड़े B बराबर B गुड़े A होता है ये उपर वाले में ठीक है इसको लिख लेना साटकट में इसमें लिख लो बाबू A B गुड़े C और B C इसका साटकट फार्मूला लिखिए अगर A B और C तीन सब्ख्याएं हैं उनमें अगर हम A B और C तीनों को मल्टीपल करते हैं यानि ऐसे करते हैं समझे न ऐसे या फिर इसको हम ऐसे करते हैं तो यह क्या होते हैं एक दूसरे के बराबर होते हैं इन में कोई फरक नहीं पड़ता है यही क्या है आपका साच्चार नियम है लिए जल्दी करिए हो गया इसको आप लोग ऐसे कर लेंगे अब इसके बारे में कुछ उधारन सुन लीजिए फिर मैं परिभासा भी सुना दूँगा ठीक है बन्नी एफ एफ क्या बोल रहा हो वही सुनो इसमें कुछ एक्जामपल सुन लो जैसे मान लो कि मैंने नंबर ले लिया तीन गुड़ा पांच और गुड़ा साथ तो यह जितना गुड़ा करने पे आएगा उतना ही यहाँ पे समझ ना तीन गुड़ा यह आपका पांच गुड़ा अगर साथ करेंगे तब भी उतना ही आएगा आप एक बार करके देख लो मननुतिवारी जी आ रहा समझ में सबको समझ में आरहे ना मल्टिपल करिए तीन बचे पंदरा 15 सत्ते 105 इनको भी करिए यह पंसत्तर 35 ति एईएं 105 पांच बराबर आ रहा कि नहीं सिल्पा के सर्वानी इक्वलार आना यानि हम कह सकते हैं कि गुड़न संक्रिया जो है वो साहचर नियम का पालन करती है या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि गुड़न संक्रिया पर साहचर नियम लागू होता है एसे उसेटिव ला क्या होता है लागु होता है गुड़न संक्रिया पर इसकी परिभासा लिख लिजी आप लोग परिभासा से तो ऐसे कोई मतलब होता नहीए इस नियम के अनुसार जब दो या दो से अधिक संख्याओं का इस नियम के अनुसार दिक नहीं रहा कि हड़ जाऊं देखो अब इस नियम के अनुसार जब दोया दोसे अधिक संख्याओं का गुड़ा करते समय यदि ओ स्वरी ये तो दूसरा वाला था नहीं आता है कोश्ठक के अंदर की संख्याओं का परिवर्तन का मतलब यह है जैसे पर एक उड़े भी था कोश्ठक में ए भी था अगले में मैंने कोश्ठक बीसी कर दिया एको बाहर कर दिया तब भी उतना ही आया ठीक है तो अब मैं इसको मिटाओंगा आगे बढ़ना है इंग्लिस हिंदी दोनों में लिख लीजिए इसे एसोसियेटीब ला बोलते हैं इंग्लिस में आपने पढ़ा होगा कहीं न कहीं तो डन अगला क्या है भाया अगला लिख लो गुडण संक्रिया का बंटन नियम बंटन नियम को बितरन नियम भी बोलते हैं क्या बोलते हैं बंटन नियम या बितरन नियम जिसे इंग्लिस में डिस्ट्रिबुटिव ला बोलते हैं तो मैं पूरा इतना बड़ा काहे लिखूंग ऐसे लिख देता हूं साटकट में बंटन या बितरण नियम ठिक है जिसे बोलते हैं डिश्ट्रीब्यूटिबला क्या बोलते हैं डिश्ट्रीब्यूटिबला यह क्या होता है इसका साटकट में एक फार्मूला में लिखूंगा उसके बाद आप लोग इसको पूरा डेटियल में देख लेंगे इसका मतलब होता है किफी चीज को फैला देना कुलसाब को देना ठीक है इसका सूत्र होता है अगर अगर कम अगर क्या देखो इसका साटकट का फार्मूला यह होता है अगर आईसे कंडिसन है ऐसे अंदर में ब्रेकड में भी पलस सी है ऐसे मल्टीपल हो रहा है तो यह मल्टीपल दोनो में होता है अंदर की दोनों संख्याओं में ऐसे यही वित्रण नियम है या बंटन नियम है ठीक है इसको लिखोगे कैसे भाईया इस नियम के अनुसार संख्याओं को अलग अलग गुड़ा करके गुड़नफल प्राप्त करने पर एवं कोशक के अंदर की संख्याओं का योग कर बाहर की संख्या से भी गुड़ा करने पर गुड़नफल एक समान प्राप्त होता है समझ गए ना बस यही आपको सिर्फ इतना एक असे काम है बाकी आप चाहे परिभासा इसकी सुनिये लिखिये और न लिखिये ठीक है मिटाओं अब मैं इसको करके दिखाता हूं कुछ एक जामपल अगर यह ऐसा होता है तो हम बोलेंगे कि गुड़न संक्रिया पर यह बंटन नियम कारे कर रहा है यानि गुड़न संक्रिया पर बंटन नियम लागू होता है और अगर यह बराबर नहीं आया तो हम कहेंगे कि गुड़न संक्रिया पर बंटन नियम लागू नहीं होता है देखिए आपके परिच्छा में ऐसे पूछा जा सकता है एक नंबर में भी पूछा जा सकता है कि क्या गुडन संक्रिया पर बितरन नियम या फिर बंटन नियम लागू होता है या नहीं या फिर आपको सही गलत वाले में दे दिया कि गुडन संक्रिया पर बंटन नियम नहीं लागू होता है तो भीया आप करोगे कि यह गलत है लागु होता है तुमने गलत लिखा है समझे लेऊ even न अगर परिक्षा में आ गया कि गुडण संक्रिया पर बंचनियम लागु नहीं नहीं होता है और आपको उसको उसको सहीय गलत करना है तो आप से गलत करो क्योंकि नहीं लिखा है उसमें जब की लागू होता है ठीक है समझे ना तो हम क्या करेंगे भाई इनको एक जामपल से समझ लेते हैं माल लेते हैं हमने एक जामपल ले लिए तीन चार पांच तो अगर हम तीन का गुड़ा करें बाहर से अंदर में चार और पांच को कर दें यह पिर तीन गुड़ा चार और धन तीन गुड़ा पांच करें तब भी इनका मार बराबर आना चाहिए । तू ती ठीन न नो यह बारा और यह 15 भाईया देखिये आप लोग के बराबर आया कि नहीं आया है आया ना बराबर अंसिका लबर प्रताब गड़ जी बिलकुल कमेंट आपका आ रहा है बताइए चले आगे हो गया ना हम कह सकते हैं कि बितरन नियम या बंटन नियम कहीं देखो कहीं बितरन नियम से पूछा जाता है कहीं बंटन नियम से मतलब दोनों के एक है जैसे किसी का स्कूल का नाम अं आता तो वही है समझ गए ना तो ऐसे यह इनके दो नाम है एक घर का नाम एक बाहर का नाम है अगला है सन्वत नियम या संब्रित नियम जिसे क्लोजर ला बोलते हैं क्या क्या बोलते हैं भाई या इसको क्लोजर ला बोलते हैं तो चौथा नंबर लिख लो असन्वत नियम या इसे कहीं-कहीं ऐसे भी पूँछता है संवृत नियम ठीक है, कुलोजरला कुलोजरला इसका कुछ मतलब है समझते जाईएगा इसमें कुछ अलग नहीं होता है इसमें सबसे अलग होता है इनका मतलब ये है कि किसी भी दो संख्या जब हम गुड़ा करें अगर वो पर्मिय संख्या है तो उसका गुड़नफल सदय पर्मिय संख्या ही होती बस इनका इतना हितात पर था देखो जैसे इनके उदाहरन जैसे हमने दो नमबर ले लिया साथ और नो तो नो और साथ भाई दोनों क्या है एक पर्मिय संख्या है नो भी रेफनल नमबर है साथ भी रेफनल नमबर है इनका मल्टीपल करेंगे तो बेटा 63 आएगा बाबू और 63 भी क्या है एक रेफनल नमबर ही है यानि वही बात हुई न जो मैं बताया था कि चूहे से हमेशा चूहे ही पैदा होते हैं कभी चूहा से सेर पैदा हुआ तो बताओ नहीं न कुत्ते बिल्ली से कुत्ते बिल्ली के ही बच्चे पैदा होते हैं कई इंसान तो नहीं पैदा होते हैं बस आप लोग इसको ऐसे याद रखिएगा मतलब पर्मिय संख्या का गुड़ा करने पर हमेशा पर्मिय संख्या ही पराप्त होती है यह ऐसे भी बोल सकते हैं कि नेचुरल नंबर का मल्टिपल करने पर नेचुरल नंबर ही पराप्त होता है लेकिन यह नियम सिर्फ पर्मिय संख्या पर्गी मतलब पर्मिय संख्या के लिए है ठीक है आया समझ में तो लिख लीजिए फट फट चलिए आगे बढ़े झालब पर्मिय संख्या स operate थारी टूशख झाल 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 आई अब आजना मस्त है अब देखो बढ़ा मायंगा पढ़ता है यह सिस्टम आपको बताऊं यह किन नहीं होगा यह पचीफ हजार का सिस्टम है जो साउंड सिस्टम है और छतीस रुपयाग बैटरी लगती है तीन कलास में चलती है बस मतलब समझे रहा हो डूरा की बैटरी है डूरा सेल लेकिन क्या करें करना पड़ता है महीन में चार पांच सो की नहीं तो किसी किसी महीन में हाजारों के बैटरी हो जाती है मजबूरी यह चार्ज होता नहीं है अभी जल्दी में ले लिया एक दो महीना हुआ चलो फिलहाल बात करतें टॉपिक पर अब तो आवा आज नहीं आने लगी सब जग अरे ऐसा भी तो होता न मालों सो रहे हैं और कलास चल भी रही है तो ऐसा लग रहा पड़ बढ़ाय जा रहा है अचानक सांथ हो गया और भाग गया का लग रहे है तो जग गय तुरन सब जग फटळ फटण है ना नहीं है चार जोने वाली नहीं है चार जोने वाली आती है अभी खोजना पड़ेगा उसमें भी दिमाग पकाना पड़ता है पता नहीं इसमें लगेगी नहीं लगेगी यह नहीं पता है चली हम बात करते हैं आगे यह गुड़ा की संक्रियाएं हो गया अब हम पढ़ेंगे इसको क्या बोलते हैं डिवीजन आपरेशन्स ठीक है तो इसमें हमें करना क्या है हम क्या करना इसमें कुछ ज्यादा नहीं करना है कांसेप्ट आप डिवीजन आप लिख लीजिए चाहे तो या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं छोड़िए उसको हटाईए किना रखिये हाँ यह मतलब की बात करते हैं हम लोग पढ़ना क्या उसको देखिए हेडिंग वर्डिंग के चक्कर में जाएंगे गड़बडाय जाएंग देखिए जैसे यह 72 है न हमने इसको 14 से भाग किया तो 14, 75 जो बताने वाले हैं उसे सुनना ध्यान से और प्यार से सुनना ठीक है न चलिए सुनिए इसमें मुझे यह बताईए कि भागफल क्या है और डिवीडियन क्या है डिवीडियन क्या होता भईया बता दोना एक बर dividend , क्या है ? यहां पर संक्रिया नहीं हम भाग का concept सीखेंगे असाब से पहले पहले तब क्योंकि गूरा वाला concept कल कि सीख गये थे। आज हमें पहले concept शीखना है , संक्रिया बादमें होगी, आप्रेसन बादमें होगा पहले concept पहले मरीज तो मिले मरीज मिलने के बाद आपरेशन होगा संकल्पना यानि concept of division concept of division ओके देखिए ठीक है कोई बताया अफनेहा तिवारी अंस अफनेहा तिवारी के बाद भाईया पवन पवन कुमार यह पढ़ने वालों कलास है चाचा नाम लेने वालों की नहीं पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं तो निकल लो ठंडी का टाइम है वह ऐसे भी डिस्टम मत करो चलो हाँ तो यह क्या है भाया इसे बोलते हैं भाग फल हाँ जैसे पढ़ाई करते हो तो परिक्षा होती है परिक्षा होती तो रिजल्ट आता है रिजल्ट में जो नंबर मिलता है उसे बोलते हैं परिक्षा फल रास्ते में जा रहे हो किसी को छेड़ चाड़ दिये वहाँ लाद गुसा पड़ गया तो उसे बोलते हैं करमों का फल समझ गए ना लिखिए आगे क्वाशियन क्यूं यू इसको इंगलिस में बोलते हैं स्पेलिंग सही है कि गलत है पता नहीं देख लीजिए सही है ना सही है इसको बोलते हैं सेसफल मतलब रिमाइंडर ठीक है और इसमें कहा है भाईया एक ठीद उठी और भी कुछ है भाजक डिवाईजर इसे क्या बोलते हैं बाजक यह समझना बहुत इमांदारी से अभी इसका काम लगने वाला आगे इसलिए बता रहा हो नहीं तो यह सब क्यूं कराएंगे इमांदारी से समझना ठीक है इसे क्या बोलते हैं इसे बीचवा में जो है भाईया डिवीडीयन्ड बोलते हैं यह 72 क्या है डिवीडेंड भाज बोलते हैं इसे भाज्य है ठीक है डन कोई दिक्कत नहीं न देखिए अब क्या करना है हो सकता है परिक्षा में आपसे परिभासा पूछ लिया जाए भागफल की तो भागफल की परिभासा कोई बताएगा जरा सोचिए अगर आपसे सेस्फल की परिभासा पूछ ले तब अगर आपसे खुदाना खास्ता भाज्य की परिभासा पूछ ले तब तो बता देना सिंपल सी बात है मैं एक एक का बता देता हूं सुन लीजिए वो संख्या वो संख्या जिसमें भाग किया जाता है वो भाज्य कहलाती है जिसे इंगलिस में DVD-end कहा जाता है सबको दिख रहा है न? और वो संख्या वो संख्या जो किसी संख्या को भाग करने के बाद प्राप्त होती है मतलब इसकी बात कर रहे हूं ठीक है वो क्या होती है? भाग पल होती है ऐसे से कर लेना इसमें क्या कहने की क्या बात है जिस संख्या से भाग किया जाता हो भाजक का लाता है जो भाग करने के बाद दो संख्याओं को जो मिलता है घटाते हो क्या होता है? सेस्पल बोलते हैं या फिर ऐसे इसको ऐसे बोल सकते हो कि भाग देने पर जो परडाम पराप्त होता है उसे भाग फल कहते हैं भाग देने पर जो परडाम पराप्त होता है या रिजल्ट आता है उसे क्या कहते हैं भाग फल कहते हैं इंगलिज में कोईसियंट कहते हैं ठीक है तो समझ में आया ना हाँ एक चीज़ और समझ लीजिए पांच अंकों तंकी संख्याओं का दो अंकों की संख्याओं से भाग देने पर तरह छे अंकों की संख्याओं का तीन अंकों की संख्याओं से भाग देने पर ये भी आपके काम का है आपके परिक्षा में भाग देना भी पूछा जा सकता है छुटकी संख्याती इसको तो कर लिए इसको तो हर कोई कर लेगा ये जैसे मैंने लिखा आठ साथ इसको मैंने दो से भाग किया सभी मुझे बताओ इसमें भाग फल कितना आएगा सबसे पहले देखते हैं कौन बताता है बताइए इसमें भाग फल कितना आएगा जल्दी करिये फट फट देखो भाईया इसमें एक सूत्र भी होता है कंसेप्ट वाला वो भी लिख लीजिए भाग सही है या गलत है उसके लिए सबसे पहले जो आंसर देगा मान लेंगे कि वो इमानदारी से पढ़ रहा है और जो नहीं बताएगा ना हम जान लेंगे कि वो चुपे मारे सो रहा है बैठी के बस तो ये सूत्र होता है भाग सही है कि गलत चक करने का भाजक गुड़े भाग फल दन सेस पवन कुमार भाई सबसे बात में बताएगे सबसे पहले राकेश कुमार ने बताया है और पॉइंट में आया पॉइंट में तो लाना ही नहीं था यही तो बुद्धी नहीं आप लोग की चरने गई थी अभी तक हम क्या कर रहे थे अभी हम पॉइंट वाली बात किये नहीं किये न हमने पॉइंट वाली बात ही नहीं किया तो पॉइंट में कहे जा रहा है अब मैं सेसफल भी पूछ रहा हूँ बताएगे सेसफल कितना आया सबसे पहले सही जबाब भाई राकेश कुमार ने दिया था पवन कुमार और मन्नु तिवारी अफनेहा प्रीती बर्मा अंसिका ठीक है हमने अभी जीरो अदसमलो की बात नहीं किया तो ठीक है सिंपल सा है भाईया इनको भाग करना था दो से तो कर लो चुपए से ये टू फोर जा एट सब ट्रेक करो जीरो आया उपर से से बन लेंगे अब टू थ्री जा शिक्स हां वन आया हमने तो अभी दसमलो असमलो की बात नहीं किया आप लोग चार कदम आगे जा रहे तो हम क्या करें यहां पर भागफल 43 आया रिमेंडर कितना आया सेसफल सेसफल साथ आया है भगवान कहां हो जल्दी आओ ये लोग क्या पढ़ रहे हैं सेसफल साथ कहां से आ रहा है मन्नु तिवारी हम गलत लगाए हैं कि आप लोग गलत लगाएं बै दूचावकाट दूच्यां इच्छ तो यह तो आप लोग कर लिए लेकिन अभी इसमें बढ़का बढ़का पूछेगा परिक्षा में जैसे 110-989 को 270 से भाग करना है चलो दिल थाम के बैठो 110-989 इनको 270 से भाग करना है आप बताओ इसमें भागफल कितना आएगा जो सबसे पहले बता लेगा हम मान लेंगे कि आप वास्तों में पढ़ने आए हैं और आपका बैक नहीं लगेगा आजी आप ये गारंटी ले ले लिजिए लेकिन जल्दी बताए इसमें भागफल कितना आएगा दसामलों में नहीं ले जाना याद रखना दसामलों में नहीं ले जाना जल्दी करिये फटाफट अब फिर कहोगे यह तो बहुते बढ़ा है क्यूं इवाई रूक जा नीचे नहीं गिरना आप लोक से तो बढ़ा नहीं नहीं यह प्रीती अटने देर में जागी योका तुम हम सोजाओ सोजाओ थोड़ा देरा उड़ सोजाओ अभी कलास ख़तम हो जाएगी देखिए इधर समझ यह इसको हम बताएंगे उसके पहले आप लोग थोड़ा थोड़ा कर लीजिये कहते ना ज्यादा भार रख दो अगर नया नया चेला आया तो गड़ बड़ हो जायागा इसलिए थोड़ा थोड़ा आप लोग भी सीख रहें तीन का भाग करेंगे एक सो पन्चानवे में इसमें भागफल कितना आएगा इसमें एक मुसीबत है कि तुम इसे कल्कुलेटर भी नहीं कर सकते हो कल्कुलेटर से भाग करोगे तो सेस्ट फल आयगा और भागफल आएगा कुछ ना पता चलेगा इसमें काम नहीं करेगा मोबाइल का कल्कुलेटर से करो गे तो उसमें डायक पॉइंट में आ जाएगा तो भागपल मिलेगा नहीं ठीक है मैं बताओंगा इसको पहले इसको कर लीजिये अफनेहा तिवारी जी ने बता दिया है 55494 अफनेहा बिल्कुल गलत है आपका नीरज यादो राकेश कुमार इसका बता दिये 5549 अठायेगा देखो उसका नहीं बता पाया ठीक है इसका क्या होगा भाईया कैसे भाग करते हैं आप लोग जानते हो कि नहीं मैं भाग करना भी सिखा रहा हूं इसमें क्योंकि आपके सिलेबस में है पाठिकरम में है तो मुझे पढ़ाना ह भाग कैसे करते हैं जरा समझेए पाड़ सबको आता है जिनको टेबल नहीं आता कमेंट करिएगा हम टेबल का ट्रीक दे देंगे वो टेबल याद कर लेंगे चुपे से ठीक है ठीक है मनुतिवारी जी बहुत सही बेरी गुड कुछी लोग तो हैं पढ़ रहें और उनी की थिरी बड़ा है कि वन बड़ा है तो भाईया थिरी बड़ा है वन छोटा है तो यह चोटा है न तो यह पढ़ोसी को भी अपने साथ मिला लेता है यानि नाइन को भी मिला लेंगे अब बताव थिरी बड़ा है कि वन नाइन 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 तीन बड़ा है तो भाईया हम रहें लेकिन जादा ना हो अरे ऐसे समझझ लो कि आपको भूख लगी है आप 5 रोटी खाते हो कुछ लोग खाते हैं लोग तो यह तीन खाते हैं समझ्झे न तो अगर उसे तीन रोटी मिले 5 वाले को तो ठीक है लेकिन उसे 15 रोटी खिला दोगे न तो वो पढ़ जाएगा फिर इसे समझ रहो यह नि पांच के बदले वो पंदरा खालेगा तो गड़ बढ़ हो जाएगा हां कुछ कम खाएगा चलेगा तो वैसे क्या है इसका पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि 18 या 19 हो जाए क्योंकि हमें सिखाना है तो हम सारी एक्टिंग करेंगे चाहिए तुम्हें आ रहा है ना रहा हो नहीं आ रहा तो सीखलो आ रहा तो थोड़ा सबर करो सबर कफल मीठा होता है तो भाईया इनका टेबल ऐसे होता है एक ठी बता रहा हूं सब नहीं बताऊंगा यह तीन चोग बारा तीन पचे पंदरा तीन चाहरा तीन सते एकईस तीन अट चोवीस थिरी नाइन जा टॉंटी सेवन हम हम अधिर टेंजा थर्टी यह इसका क्या टेबल है तो इसमें 19 के आसपास कोई है क्या पहाडा में खोजो 19 के आसपास हां 18 है और 21 है 21 जादा है एकईस जादा है तो भईया इसको पकड़ेंगे नहीं 18 है इसको इसको गिनलो यह किफ नमबर पे है शुरू से यह देखो 1,2,3,4,5,6 यह छटवे नमबर पे है ना तो हम यह छटवा नमबर उपड़ लिखते हैं अपर 6 ठीक है और 18 य इनको आपस में घटाते हैं वह न आएगा यह होता है भाग करने का तरीका जिनको भाग नहीं आता है वो भी यहां से सीख सकते हैं क्योंकि मुझे पता है आपने 9 10 में मैद पढ़ा होगा थोड़ा मोड़ा हैं ऐसा भी चाचा विदायक हैं तो पढ़ने का ज़रुत हैं 11 12 मे मैं मैध लिया ही नहीं हां बाइलोजी लेलिया अच्छे एक्सपेरिमेंट किये अच्छे अनुभू मिले और उसके बाद आगे चलके अगर भी यह वह भी किया तूसमें भी मैध नहीं लिया तो अब BTC में मैध पढ़ने में कहां अच्छा लगेगा उसमें तो सिखाना प उपर वाले को नीचे बुला लेते हैं अब इसका भाग कितनी बार जाएगा अब यहां पर मिलाओ कहां है भाई पंदरा ना इसमें देखो यह फीदा फीदा मिल रहा पंदरा सिता फीदा मिल रहा पाला में न तो क्या करेंगी पंच वे नंबर पहत उपर पांच बढ़ाएंगे यहां पर लिखेंगे पंदरा होई काम खथ जी रो आ गया यानी कितना आ गया कितना आ गया 65 ना कितना आगे 65 नहीं ठीक है कोई बेज़िती नहीं कर रहे हैं वो तो मैं ऐसे ही बोल रहा हूं जिससे आप लोग जागते रहो थोड़ा-थोड़ा तो यह हो गया इसी तरह से इसको भी करेंगे प्यारे साथियों बहनों अंट भाईयों ध्यान से देखना अब मोदी जी के जाएसे बहुत थोड़ी देंगे थोड़ थोड़ा एक्टिंग कर लेते बीच बीच में चलिए देखिए अब यह 270 है तो हमें इसमें से चाहे 2 अंक की जरूरत पड़े या 5 अंक की उतने अंक मिलाएंगे कि 270 या उसके आसपास बन जाए तो भई आगर हम तीन अंक ले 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 इसमें तब ये गड़बड रहेगा क्योंकि तीन अंक मिलाने पर भी ये सिर्फ 110 आरा है तो हम क्या करेंगे 270 पर जादा हो जाए इसके लिए एक अंक और मिला लेंगे तो चार अंक मिला लेंगे तो कितना हो जाएगा तो चार अंक मिला लेंगे तो ये 1109 हो जाएगा ये 270 हो जाएगा अब कहोगे कि गुरुजी अब ही तो तीन के पाड़ा लिख के हिया बताए दिया अब चला 270 के पाड़ा लिख के देखावा तो देखा भईया हमोग 270 के पहाड़ा वाड़ा नहीं आओ समझिए पहाड़ा हर चीज का याद नहीं किया जाता है ये 270 का कोई पहाड़ा नहीं याद करता है न कोई करेगा मैं बता रहा हूँ जुगाड क्योंकि आजकल इस देश की सरकार भी जुगाड पे चलती है है ना नौकरी भी जुगाड से मिल जाती है तो इस कुईस्चन में भी जुगाड लगाना पड़ेगा अन्सी का सांत हो जाओ नहीं तो आपको यहां से फटा फट भगाया जाएगा 9.99 का कलाफ है नहीं यह से बहुत डरते है यह 9.99 कलाफ है नहीं इसलिए आपको पांच मिनट के लिए होल्ड कर रहे है और मेरी बैटरी गई सिस्टम की एक मिनट लप्टाप चार्ज में लगाना है नहीं तो गया यह गयो गयो-गयो थोडाना सा रुक जब आइएगे बं लो बताया था बहुत पहले वो लग गया लो बताया था लेकिन मैंने लगाया नहीं था ठीक है चली आगे बात करते हैं मतलब की बात करते हैं चलो डन चोटे बच्चों की कलाफ नहीं भई चोटे बच्चे अपना जो उनकी कलास होती तब पढ़ें वो इस कलास में आ करके किर्वपया करके डिश्टबना करें खापी के सो जाएं उनके घर में भाईया बाबी दीदी अंकल अंटी है तो उनको भेजें और वह आके पढ़ें चलिए चल तो रहा है न थोड़ा थोड़ा फंस रहा है क्या हां तो हम बात कर रहे थे कि अब आखिर इसका भाग इसमें कैसे करेंगे ये कैसे जानेंगे कि इसमें इसका भाग जाएगा इसके लिए क्या करेंगे समझे इसमें का एक अंक पकड़ेंगे एक अंक पकड़ेंगे इसमें का दो अंक पकड़ेंगे और ट्राई करेंगे कि इसमें कितनी बार भाग जाएगा कितनी बार जाएगा तो भाईया दू का भाग 11 में कितनी बार जाएगा जरा सोचो आप तू का भाग 11 में कितनी बार जाएगा जरा सोच के बताओ तो देखो सिंपल सी बात है तू का भाग अगर हम आपसे बोलें कि वन वन में कितनी बार जाएगा तो आप कहोगे कि पांच बार जाएगा गुरू जी अरे गुरु जीने बोलो यारे दोस्त बोलो कुछ भी बोलो वैसे भी हम गुरु लाइक नहीं है भी छोटे हैं बहुत इतने छोटे हैं कि भिया नहीं भावे थक पांच बार गया न तो जितनी बार ये गया उतनी बार हम ट्राई करेंगे इसमें भाग ले जाने का इसमें यानि इसका भाग उतने बारρά ट्राई करेंगे जितना यहां गया बस ये होता एक जुगाड तो पांच बार ट्राई करके देखो और हाँ जैसे अगर हम बोलते कि तीन वाला था तो तीन पचे तो पंद्रा होता है तुम सबको पता है कि तीन पचे 15 पंद्रा होता है लेकिन भाईया 275 कितना होता है हमें खुद नहीं पता है तो उसके लिए का करते है 275 हमें नहीं पता है तो हमें काम करते हैं इसको 5 से गुड़ा करते हैं और गुड़ा करके उसका मतलब निकालते हैं कितना होता है ऐसे तो 5 का 0 में गुड़ा किया तो 0 5 का साथ में किया 535 और 5 दूना 10 तीन 13 यहनी 1350 आएगा कितना आएगा 1350 अब यहां ध्यान देना यह 1350 आया और यह 1109 ज्यादा हो रहा है कि नहीं ज्यादा हो रहा है न लेकिन हाँ जुगार मिल गया अब कोई दिकत नहीं 5 बार नहीं जाएका लेकिन 5 बार पक्क आ जाएगा 4 बार तो पक्का जाएगा 100% क्योंकि 5 बार में ज्यादा हो रहा है तो 4 बार ले जाके देख लो कर로 कहीं भी कर कर लो भाई 270 का गुड़ा चार से कर लो चार का जीरो में जीरो चार सते अठाइस हांसिल दो चार दूना आट दू दू दस एक हजार असी कोई परिसानी किसी को नहीं न तो ऐसे इसका पहाड़ा बना लेते हैं पहाड़ा सभी को याद नहीं रहता है इतने बड़े-बड़े पहाड़े कोई न याद करे नहीं इसका कोई जरूरत होती है जब काम लगता है तो ऐसे बना लिया जाता है यह होता है बड़ी संख्याओं को भाग करने का तरीका आपकी परिक्षा में इस तरह का भाग पूछा जा सकता है याद रखना इस बात को लाइट बहुत धीमी हो गई है मुझे लग रहा है थोड़ा बढ़ानी पड़ेगी चलो गटा लेते हैं फिर सब्ट्रेक कर लो सब्ट्रेक कर ली जीए आईए मिलके हम लोग आगे बढ़ें इनको सब्ट्रेक करिए 9 में से 0 गया तो 9 यह 0 में से 8 नहीं जाएगा फलाने पड़ोसी से उधार लेगा 10 बनेगा 10 में से 8 जाएगा कितना एका 29 कि अब क्या करेंगे अब देखिए यह जादा है यह कम है तो गल का जो आठ बचा था इसको भी लिख लेंगे अब देखो भाई है 298 हो गया 270 है अब बड़े प्यार से वन टाइम चला जाएगा गटा हो गया इनको गटा हो गया नौ से साथ गया दो आएगा यानि कितना आ गया 28 इसमें एनी डाउट किसी को नहीं न कोई डाउट नहीं चलो अब क्या करेंगे भाई समझना अब क्या करेंगे जरा समझना थोड़ा सा बस थोड़ा सा अब देखो यह तो हो गया खतम लेकिन अभी नौ उपर बचा है और 28 यह 270 यह चोटा यह बड़ा है उपर से 9 यह लिख लेंगे 289 फिर कितनी बार ज जाएगा किती बार जाएगा वन बार गटाय लो भाई घटाय लो सब्ट्रेक कर लो सब्ट्रेक कर लो फटपफट अब नो में से 0 गया 9 आठ में से 7 गया एक यह हो गया आपका कहानी खतम पैसा हजम अंसर आ गया 411 अब मुझे यह बताएए इसमें भागपल कितना आया इंग्लिस बोलना भी दिर दिर सीख रहें कुछ दिन बाद हम बहुत फर्राटा इंग्लिस में बात करेंगे फिर आप लोग के पल्ले नहीं पढ़ने वाला है हम सब के साथ हैं कौन सा कलास है यह बगवान कहां से इनको बेज दिया नाम तो इनका है कि हम सब के साथ हैं लेकिन पता इनको आलू और अंडा मंतर नहीं मालूम है चलो छोड़ो जाने दो यह हो गया अब ऐसे एक मैं अगर आपको और देता हूं तो आप मुझे बताना उन्चास चार सो इक्यानवे इनको भाग करना है 117 से अब बताओ आप लोग इसको भाग करने पर भाग फल कितना आएगा इसको इनसे भाग करेंगे तो भाग फल कितना आएगा जरा बताईए देखो भाई आईए बहुत आसान भाग नहीं है ललू लाल जो लोग अपने आपको बड़ा तीसमार खान बनते हैं उनको ऐसे बड़ी से भाग दे दीजिए और बोलिए भाग फल बताओ उनके खोपड़ी नहीं काम करेगी कहतो कल्कुलेटर भी ले लो तुम मॉबाइल भी ले लो बताओ क्योंकि मॉबाइल से होगा ही नहीं मॉबाइल से भाग करेंगे दसमलो में आजाएगा भाग फल कभी नहीं बताएगा मॉबाइल मोबाईल में भाग करोगे तो क्या आएगा जीरो आजाएगा मतलब सेस्पल वो जीरो करके दसामलों में देता है मोबाईल से आएगा है नहीं मोबाईल में कर लो नहीं अब तक तुम लोग बताना देते हैं खटा-खट कि यह पॉइंट में बता रहा देखो हराम खोर पता नहीं क्या-क्या गर्या दू मैं इसमें बताओ कलास है कितनी बार बोल रहा हूं की मोवाइल से ना करो और यह भी डिल छी श्टूडेन्ट नहीं है मुझे पताया भाही यह डिलेड वालों की क्लास है इसमें छोटे बच्चे अलावू नहीं है अठारा प्लस लोगों के लिए चलो बताईए जल्दी से नीरा जया दो पानी वानी पी लें दो भाई जल्दी जल्दी मत करो एक घंटा लगबग होने वाला है कि अ हुआ कितना आएगा बताओं मैं इधार रख दबाई चल कितना आएगा ठीक है चलिए बताता हूं दिखाता हूं पवन कुमार भाई आप छोटे कलास में हो ना मुझे लग रहा है तो आपसे निवेदन है कि आप सूबा मिलना सुबा मिलना सुबा जाओ अभी सो जाओ परिसान ना करो नहीं तो अंसिका को होल्ड करा गया न वैसे तुमें भी कर दिया जाएगा यह छोटे बच्चों का खेल नहीं है थीक है देखो समझो इसको क्या करेंगे भाई भाग करना है 117 यानि 117 है अब हम इसके हम जोली का इधर खोजेंगे जैसे किसी की साधी करना है अब लड़की है अगर 28 साल की तो लड़का 15 फाल का तो रहेगा नहीं उसके कहते हैं ना हम उमर का ना मतलब लग भाग होता है तो वैसे क्या करने वह इनको भाग करना इनसे तो इनके लगभग बराबर की गिंती खोज थे हैं समझ रहे हो लगभग बराबर की जैसे अगर हम फोर ले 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 तो यह बहुत छोटा है नहीं दूए गिंती मिला लो दूए डिजिट तो 49 यह अब भी छोटा है इसकी उमर हो गया जैसे हम साधी वाला एक जमपल दे रहे तो उसमें होता नहीं लड़का बड़ा हो सकता है लेकिन छोटा नहीं ऐसा अकसर होता है लोग खोजता है ऐसा ही दुनिया मैंने देखा है सुना है बाकि कोई प्यार महबत किया है उसकी उमर में 10-20 साल का अंतर है तो वो दूली किया ना ठीक है चलो तो तहीर धीर हम लोग सब कुछ सीखते जाते के आरशा को कि अब इसमें भाग करना है किसका 117 में 494 में थीक है यानि ये कुल मिलाके कहने का मतलब हमें यह करना है अब कहेंगे कि हमें 117 का भाग तो आता नहीं है कि 117 का पहाड़ा तो आता नहीं कैसे करेंगे वह देखो अजमाते हैं ट्राइ करते हैं हम इसमें से क्या ले लेंगे दो गिंती ले लेंगे एक नहीं लेना दो लेना कम से कम और इसमें का दो ले लेंगे इन में ट्राइ करो भाग कितनी बार जायेगा पावन कुमार बहुत अच्छे बाई पावन कुमार बेरी गुड कितनी बार जाएगा तो ग्यारा का भाग अगर फोटी नाइन में ट्राई करोगे बाबू तो फोर बार जाएगा बोलो जायगा न, चारी बार जायगा न, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चार बार जारा, चार बार ट्राइ कर लेते हैं, चार बार का मतलब 117 को चार बार, मल्टीपल करिए चार सते अठाइस हाफिल दो चार एक कम चार दो चार एक कम चार 468 ठीक है अच्छा है तो सही जारा चार बाल ले जाओ 468 गटा लीजिए 14 में से 8 गया 6 ये 8 8 में से 6 गया 2 26 आया न अब क्या करेंगे भाई ओपर से 9 उतार लीजिए क्या उतार लेंगे 9 समझ रहे हो ना अपलो समलू कुहरामी कुहरामी अच्छा उपर से 9 उतार लेंगे अब भाई देखो 117 का भाग इसमें लगबग 2 बार जाएगा क्योंकि मैं बहुत लंबी कहानी करूंगा बहुत टाइम भीत रहा है दो बार जाएगा दो सते 14 हांसी लेक दो एक कम दूई एक तीन दो एक कम दूई घटा लो अब उपर अभी वन बचा है वन उतार लेंगे अब इसका भाग इसमें तीन बार जाएगा तीन सते 21 तीन एक कम तीन दो पांच तीन एक कम तीन आया समझ में 423 आ गया सेसफल जीरो आ गया ठीक है सब को समझ में आया ना लिख लिजिए फटा फटी ये हो गया भाग करने का तरीका देखिए ये सब सीखना जरूरी है आप डियलेट में पढ़ रहे हैं मजबूरी नहीं है ये जरूरी है क्योंकि कल को अगर आपका लड़का बच्चा हुआ उसको पढ़ाना होगा न तो काया का मम्मी को कुछ आता ही नहीं हाँ पापा हमारे एकदम गदा है हमें ही पता नहीं कहा सेर होईगे तो इसलिए आपको आना चाहिए भाग की संक्रियाएं और हाँ अभ्यास प्रस्न भ करेंगे division operation इसें इंग्लिज में बोलते हैं क्या बोलते हैं division operation लिख रहो सभी की नहीं लिखते जाएे ठीक है इसमें वही सब पढ़ते हैं जो अभी गुड़ा वाले में पढ़े हैं करम्बनिमिय नियम साचर नियम और सन्वत नियम वगरा वगरा जो भी है सब कुछ पढ़ते हैं ठीक है तो लिखिए आप लोग हां सब के लिए है क्योंकि इसमें जो कांसेप्ट बेसिक वाला सिखाया जायेगा ना वो सब के लिए होगा एबरीवन के लिए यह थोड़ा जाद आच्छा रहेगा छोटे में तो आप हेडिंग डालिए भाग की संक्रिया है है उसके बार लिखिए भाग संक्रिया का करम्बनिमिय गुडधर्म जल्दी लिखिए भाग संक्रिया का करम्बनिमिय गुड़धर्म अन्नु सुकला इंगलिस सेंटर सोनी आदो अनामिका मोहनी प्रियंका कुमारी मन्नुतिवारी नेहा गुपता सबका कमेंट आ रहा है जागते रहिए गठीक है भाग संक्रिया का करम बिनिमे गुड़धर्म आप लोग मुझे यह बताओ कि गुड़ा वाला आप लोग पढ़े हो कि नहीं देखो भाईया यह जो करम बिनिमे गुड़धर्म है जिसे कमुटेटिव ला बोलते हैं गुड़ा वाले में तो आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है पढ़ा है ना होता कैसे है यह कमुटेट भाग संक्रिया करम बिनिमे गुड़धर्म का पालन नहीं करती है कैसे क्योंकि करम बिनिमे गुड़धर्म यह कहता है कि अगर A को B से भाग करें तो B को A से भाग करें मतलब यह बराबर नहीं होता इसमें यहां भारतिय संस्क्रिती अपना ही जाती है पती पत्नी का नाम लेकर बुलाता है लेकिन पत्नी बहुत मुश्किल पढ़ने पर भी पत्नी का नाम नहीं लेती यह भारतिय संस्कृति में होता है लेकिन अब नहीं होता है अब तो हम लोग भी देशी और परस्ची मी सब बता सीख रहें अब तो नाम लेके बुलाते हैं है ना चलिए बात करते पढ़ाई पर बीच बीच में करते रहेंगे यह ऐसा क्यूं होता है ध्यान देजिए एक उधारण के तौर पर देखो भाईया जैसे हम दो गिंती लेले मान लो छे और तीन तो अगर हम तीन में छे का भाग करेंगे और समझे ना आते हैं यहां पर दो आएगा लेकिन इसी में दोनों साथ साथ करते जाएं साथ साथ में करते जाएं अगर हम हमने क्या किया एक को छे माना है बी को तीन माना है तो अगर हम इसको ऐसे कर दें तो क्या यह ऐसा हो सकता है बोलो ऐसा हो सकता है क्या छाका भाग तीन में जायेगा बताइए हाँ जायेगा जरूर जायेगा लेकिन ये दस हमलों में आयेगा ये बराबर नहीं आयेगा ये 0.5 आयेगा ये 2 आयेगा लेकिन गुड़ा में ऐसा नहीं होता था एक मिनिट हम पीछे ले चलते हैं आपको खोपड़ी थोड़ी सी ताजी कर दें आपकी देखो भाई अगर ये मल्टीपल वाले में होता बाबू ये देखो छे गुड़े तीन या तीन गुड़ा छे करो तो ये 18 बराबर अठारा आ आता था ना इसलिए कहते हैं कि जो गुड़ा है गुड़न की संक्रिया करम बिनिमे गुड़धर्म का पालन करती है क्योंकि इसमें करम बदलने से इसके मान पर कोई फरक नहीं पड़ता है चाहे छे का तीन में मल्टीपल करो या तीन का छे में 18 ही आएगा लेकिन भाग मे में करोगे तो दो आएगा लेकिन अगर छे का भाग तीन में करोगे तो आधा आएगा 0.5 तो आप लिख लिजिए निचे निसकर सीधा सीधा मैंने पहले भी लिखवा दिया कि भाग की संक्रिया करम बिनिमे गुड़धर्म का पालन नहीं करती है अगला लिखिए भाग संक्रिया का सहचार नियम थोड़ा मैं इसको मिटाओंगा लिपोत के रुके रहना भाग संक्रिया का सहचार नियम सहचार नियम भी पढ़े हो आप क्यों भाई पढ़े हो ना सहचार नियम जिसे एसोसियेटिव ला बोलते हैं क्या बोलते हैं एसोसियेटिव ला चलिए साहचर नियम भी देख लेते हैं देखे जो गुड़न की संक्रिया है याद रखना वो लगभग हर नियम का पालन करती है साहचर नियम, करंभीनियय नियम, बितरण बंटन नियम, सन्मत नियम जो जो नियम है इमें गुड़ा सब का पालन करता है वो एकदम सीधी गाय है बोली बाली हम बिल्कुल लिकिन यह ऐसा नहीं भाग में ऐसा नहीं होता है आईए लिखिये भाग संक्रिया का सहचर नियम सहचर नियम ए भाई चल नहीं रहा ये सहचर नियम लिखिये यहां भीगा हुआ है कैसे सुखाओं में गर्मी तो है नहीं कि सुख जाए गर्मी में तो तुरन सुख जाता है जिसे बोलते हैं एसोसियेटिव ला क्या बोलते हैं एसोसियेटिव ला ये कुछ ऐसा होता है यदि A डिबाइड वाई B है हम और ये कोश्ठक में हो जाए ऐसे और डिबाइड वाई C समझ रहो यानि A को B से भाग किया जाए जितना आए उसको C से भाग किया जाए या फिर A में ऐसे भाग कर दिया जाए किस से B और C से तो ये दोनों बराबर इसमें न थोड़ा बफरिंग करेगा तो कोई जाएगा नहीं ठीक है बिल्कुल टेंसान न लेना कलास बंद नहीं होने वाली कलास चलती रहेगी डॉंट वरी चलिए मुझे लग रहा है कि सायथ थोड़ा बफरिंग कर गया न है देख़े समझें है तो भैया ये एस्सेटिव लाका भी पालन नहीं करеци आप लिख लीजिए इसको लिखने के बाद नीचे लिखिये भात की संक्रिय है साचर नियम का पालन नहीं करती है बहाग की संक्रिया साचर नियम का पालन नहीं करती है देखिए उधारन लिखिए इसमें उधारन समझ लिजिए देखो भाई अगर मैं दो नंबर ले लेता हूँ एक मैंने A को 9 मान लिया B को मैंने 6 मान लिया और C को मैंने तीन मान लिया समझते चलना ठीक है अब देखो मैं एकजामपल समझा रहा हूं बाबू समझा न A को मैंने नौ मान लिया B को मैंने छे मान लिया और C को मैंने तीन मान लिया ठीक है अब समझना A को मैंने छे नौ माना था B को मैंने 6 माना था C को 3 माना था तो ये बताओ क्या ये बराबर आएगा अगर बराबर आएगा तो हम बोल देंगे कि हाँ ये भाग की संक्रिया साचर नियम का पालन करती है अगर बराबर नहीं आएगा तो बोल देंगे साचर नियम का पालन नहीं करती है को कहें तो कोई परेसानी नहीं है इसे हम नुब ठाचे भी लिख सकते हैं लिख सकते हैंहा है walking tan एक्षम यह दाल देऊ एंट कि अंधिड़ी दसामरों मेशंबलों में जाएगा बताओ कुछ जायगा हुँआ कि नहीं मोटा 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 में बता दे रहा हूं बाकी बात छोड़ो हमें उसके actual answer से कोई मतलब नहीं हमें सिर्भी तने मतलब है कि दोनों बराबर होगा या नहीं होगा हम दोनों बराबर होगा कि ना होगा हमें सिर्भी तना से मतलब है मानबेंदर सिंग बताईए सभी एक बार कमेंट करिए क्या ये दोनों बराबर आएंगे दोनों पक्छ हाँ या नहीं और जो सोर है न थोड़ा मोबाइल रख करके रजाइम घुस गया है मम्मी पापा को लग रहा है बिटी अबामा पढ़ रही न अभी हम यही में उनको सुनाना भी शुरू करेंगे यह तो बोलते जाएं बोलते जाओ भाई ऐसा नहीं मजा आएगा मैं सामने से हट गया हूँ सकल मत देखो मेरा चलो आएगा बराबर कि नहीं आएगा अब मैं इसको बताऊंग अभी नहीं भारती समझ नहीं आ रहा है अनुसका फैन सही कहा सही ही तो हम कहते हैं लेकिन आप लोग समझो तब ना ठीक है तो यह बराबर नहीं आएगा बिल्कुल नहीं आएगा पहिस सीम्पल सी बात है यह जो भी आएगा सम्थिंग दसमलो में आएगा बताई देता हूं काहे को नौ में भाग कर लीजिए 6 से न 6 कम 6 3 आया उपर दसमलो बढ़ा के 0 उतार होगे 6,5,30 यह यह 1.5 आया सम्थिंग इसको आप 3 से भाग करोगे यह 9 डिवाइड बाई 2 सीधा सा बात है आप देख लीजिए इसको भाग करेंगे तो कितना आएगा 4.5 क्या आएगा 4.5 आएगा लेकिन जब हम 1.5 यानी डेढ़ को भाग करेंगे तीन से तो यह कभी भी आपस में बराबर नहीं आएगा यानी यह क्या होंगे आपस में बराबर नहीं होंगे सीधी जबात है कोई भी एक्जांपल रखके देख लीजिए हमें इसको पूरा हाल करके दिखाने से कोई मतलब नहीं है हम समझ गए ना अनुसका जी यह प्लेटफार्म बातचीत वाला नहीं है साधी हो जाती तो फिर हम यहां कहा यादे हम वही तो प्रॉब्लम है साधी हो जाये तो फिर पढ़ाईये नहीं हो पाएगी काम नहीं हो पाएगा जिम्मेदारियां बढ़ जाती है इसलिए आपने देखा होगा जिनको लाइप में कुछ बड़ा हासिल करना वो जल्दी साधी नहीं करते हैं और जो जल्दी साधी कर लेते हैं उनकी बड़ी मजबूरी होती है यह तो फिर उनका आगे उद्देश नहीं होता है कुछ चलिए हो गया इसको कर लिए तीसरा नियम डालिए यह दूसरा था यह दूसरा था वहाँ पर मैंने गल्ती से पहला ही लिख दिया छूट गया था आप लोग यह बताएए कि आवाज सही आ रही है चले आगे बढ़ें हाँ तो आगे क्या है अगला क्रम नियम हो गया साचर नियम हो गया अब लिखिए बितरन नियम बितरन नियम या बंटन नियम यह भी लिख लो भईया बितरन बंटन नियम भी लिख लो उसके आगे है कुलोजर प्रपर्टी लिखिए भाग संक्रिया का बितरण नियम तीफरा नमबर है ये भाग संक्रिया का बितरण नियम तीफरा भाग संक्रिया का बितरण नियम बितरण को बंटन भी बोलते हैं याद रखना बितरण या बंटन नियम दोनों एके हैं जिसे इंगलिस में डिस्ट्रिब्यूटिबला बोलते हैं क्या बोलते हैं ऐसे कुछ मैंने इंगलिस लिखके रखा लग से डिस्ट्रिब्यूटिबला क्या बोलते हैं डिस्ट्रिब्यूटिबला industry beauty law इंगलिस हो सकता है मेरी थोड़ी कमजोर है ये क्या होता है इसमें सीधा सीधा लिखिए कि भाग की संक्रिए बितराण नियम का पालन नहीं करती है इसमें कोई एगजामपल कुछ समझेना जरूरी नहीं है लिखिए भाग की संक्रिया बित्रण नियम का पालन नहीं करती है ठीक है हो गया भाग की संक्रिया बित्रण नियम का पालन नहीं करती है बित्रण नियम क्या जरा समझे जैसे गुड़ा में आपने सीखा था थोड़ा कम समझ में आएगा इसमें भाग में भृत्रड नियम ऐसे होता मेरे भाई जैसे यह यह इनका मल्टीपल करो तु तू तीन का गुड़ा पांच में करो तिन का गुड़ा साथ में करो ऐसे कुछ तो भाग में यह बिल्कुल लागु नहीं होता इसको दिखाया भी नहीं जा सकता है कि चलिए अगला नियम डालिए भाग संक्रिया का भाग संक्रिया का सन्वत गुर्धर्म मानबेंद्र सिंग कह रहे हैं कि इनकी साधी जबर्जस्ती हो रही भाई जबर्जस्ती नहीं कर सकता है कोई भी आप 18 साल के होंगे वैसे भी गौर्मेंट अब 21 की उम्र ले आई है तो आप अपने घर वालों के खिलाफ केस कर दीजिए आपके ममी पापा चाचा चाची अंकल अंटी जो भी होंगे वो चले जाएंगे सालाखों के पीछे अगर चाहते हैं तो कर दीजिए जैसा है आप समझदार हैं बाकी आपका प्रस्नल मामला है क्या मैंने कहा भाग संक्रिया का सन्वत गुर्धर्म इसको बोलते हैं क्लोजर प्रपर्टी क्या बोलते हैं क्लोजर प्रपर्टी क्लोजर प्रपर्टी यह क्या होती है इसका मतलब वही है कि चूहा से चूहा पईदा होता बिल्ली से बिल्ली से शेर से शेर इंसान से इंसान मैंने बताया था गुड़ा में बताया था कि जब दो परिमिय संख्याओं का यह रेफनल नंबर्स का मल्टीपल होता है तो जो एक मल्टीपल प्राप्त होता है उसे क्या बोलते हैं प्रोडक्ट बोलते हैं इंगलिज में हिंदी में गुडनफल बोलते हैं वो भी एक रेफन क्रिया संवेत गुअ करति है अर्थाथ जब हम किसी परमिया संख्या को कोई परमिया संख्या से भाग करते हैं तो हमेशा जो आता है वो क्या होता है परम History रही होती है बम tu Islands um इतेंद्यद्र गंगवार जी माफ ही चाहते हैं आप कही और देख लीजिए समझ रहेना मन जाएंगे नहीं सीधा सीधा मना लो नकाय है यह बोलना जरूरी है क्या कि यार यह कभी-कभी बीच-बीच में रुक जा रहा है अगर मैं ध्यान ना दूं तो यह मुसीबत कर देता है इसका नोटिफिकेशन भी नहीं आता है पहले तो टिंड न से बोलता था रुक जाता था तो पहले बोलता था रहें हो गया इतना अभू हां अभू हम मतलब की बात करने वाले हैं सबसे पहले सभी यह बताईए ये बताईए कि इसके पहले जो आज तक साथ कलास चली है किसने किसने देखा है अगर देखा तो यस बोली है नहीं देखा तो नो देखा देखा पूरा देखा वाली मैं कमेडी वाली बात नहीं कर रहा हूं सही सही का सीरियसली बताईए देखा है आप लोग उन्हें जी तेंदर इसी लिए आप बोल रहे हो इस्पीड बढ़ाने को मुझे पता है जो रेगुलर हमारे पढ़ने वाले स्टूडेंट है उन्हें सब समझ में आ रहा है जो ऐसे भूल चूक से आ गए उन्हीं की दिक्कत है तो भूल चूक से तो सब्सक्राइब से तीन दिन चलती है मंडे ट्यूजडे बेड़नस दे रात के 10 से 11 सब्सक्राइब सिर्फ तीन दिन में हम बहुत कुछ पढ़ा देते हैं लेकिन अगर आप पढ़ेंगे इमांदरी शित्तप ठीक है बफरिंग करेंगा तो कोई जाना नहीं कोई नहीं जान जिनको दुबारा पढ़ना है वो कलास को रिपीट कर सकते हैं जब यह कलास लाइब इंड हो जाएगी तो यह कहीं जाएगी नहीं यूटूब पर रहेगी आप दुबारा देख लेना क्या प्रॉब्लम है भई हां दुबारा देख लीजिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं हाँ अब हम करेंगे अभ्यास प्रस्न क्या करेंगे अब अभ्यास प्रस्न करेंगे इसमें टॉपिक में भी लिख लीजिए अभ्यास प्रस्न यानि एक्सर साइज करनी है जो अब तक पढ़ा है उसको आपको बताना है ठोड़ा टेस्ट करना है कि आपको कितना आता है कुष्टन नमबर पहला है 48 को किस संख्या से भाग करें किस संख्या से भाग करें कि भागफल 4 आ जाए जबाब दीजिए सबसे पहला जबाब कौन बताया वही मानबेंद्र जितेंद्र जी पी वी र स्टड़ी सर्च करिये मिल जाएगा कहीं भी किसी भी सोशल प्रेट फार्म पर आप पी वी आर एस्टड़ी पी फार पाइरट वी फार वाहन आर फार रेट चुहा पी बी आर यह पी वी आर का मतलब पाइरट रेट चुहा नहीं है इसका कोई और मतलब है ठीक है मानबेंद्र जी ने सबसे पहले जबाब दिया है किसे करते हैं बैस साला रुक जाता है तो बहुत गुसा रगती है अरे बोल दिया करो आप लोग की रुक गया है बोल दिया करो रुक गया बीच-बीच में थोड़ा बफरिंग कर जाता है कभी-कभी थे ठीक है देखिए तो हमें नहीं पता किसे भाग करना है हमें भाग फ़ल 4 लाना है तो हम ऐसे करेंगे हम मान लेते हैं कि इसको एसे भाग करें मान लेते हैं थीक है अब 48 अपान इसको लिख सकते हैं भाग कशिनए धाके यह 4 नीचे वन लिखेंगे cross multiple होगा भाई तो 4A equal 48 हो जाएगा बाबु ये तो A equal ये आपका 48 upon 4 देखिए 4 को हम ऐसे भी लिखते हैं ऐसे भी लिखते हैं आदत खराब है कहीं ये लिख दिये कहीं वो लिख दिये ठीक है तो इसको थोड़ा सही कर देते एक ही तरह से नहीं आप लोगा रहोगे भाई थोड़ा बहुत ये ये लॉब ठीक है डन एक के तरीका सा कर दिया हर जगा नहीं कुछ लोगा रहेंगे कि मतलब ऐसा कई से करी कि भी को समझ में आया हां ये इससे को पता था बस ऐसे ऐसे परस ना आते हैं बहुत भड़ा नहें आता हएससे ही आते हैं कुछ लोग ओग सोच रहे हूंगा इतना च्छोटा-च्छाद सबेको पता है हां ऐसे ही आते हैं लेकिन छोटे में ही तो लोग लटक जाते हैं बहुत से लोगों का बैक लगता है हां रोते हैं ब्रेक अप हो जाता इसी बीच में क्योंकि पढ़ाई में दिमाग लग जाता है सब छूट जाती कहानी पीछे चलिए आगे बताईए 15% को भिन्न में बदलिए 15% को भिन्न में बदलिए देखते हैं सबसे पहला किसने बताया चलो चलो अब आज रिपीट हो रही क्या मेरी हां रिपीट होगी तो बता देना अब मैं हमेशा नहीं ध्यान दे पाता इस्क्रीन पर कभी-कभी यह गड़बड़ा आ जाता है भाग जाता है कुश्चन लिखना पड़ेगा भाई या चलो लिख लो चाच्चा फिर चलो देखो भाई मैं नोटीफिकेशन आंकल लूँ एक मिनट जिससे जैसे यह डिसकनेक्ट हो वैसे मैं काम करने लगूं दूसरा ठीक है रुके रहू थोड़ा सा रुकना नोटीफिकेशन इसकान करना पड़ेगा क्योंकि बार बार बीच में जब बफरिंग होता ना मुझे पता नहीं चलता है मालू नहीं चलता है है एक नहीं है यह यहार बफरी होने लगता बीच बीच में यह प्रॉप्र कि चलिए ठीक है कि आगे बढ़े हाँ तो पंद्रा पर्सेंट का मैंने मान पूछा था इसका जबाब सबसे पहले कोई बताया है नहीं बताया किसी को पता नहीं किसी को पता नहीं तो भई पर्सेंट का चिन हटा करके क्या करते हैं हंडेड से भाग करते हैं बस यही तरीका है इसको भिन्द में बदलना है पांच से काट दीजिए 5-15 यानि तीन बटा 20 हाएगा इसका आंसर ठीक है अगला एक सवाल का जबाब दीजिए अगला एक सवाल का जबाब दीजिए यदि भाजक 16 भागफल 5 बताइए भागफल 5 तथा सेस्फल वन है तो भाज्य क्या होगा तो भाज्य क्या होगा बताइए जब आप दीजिए फटा फट यहाँ पर तीन तीन वाइफाई लगा है लेकिन जान रहे न सिस्टम ही भरष्ट चल रहा है तो कहाँ चलेगा वाइफाई जितेंद्र बस बस भाई एक है बार आती ना कर दीजी एकदम के लोग भाग जाएं अनुपम मौर्या ठीक है सबसे पहले कौन बताया इसका जबाब जी तेंद्र ठीक है जी तेंद्र बहुत अच्छे अनुपम ठीक है बेरे गुड़ बच्चे बहुत अच्छे चलिए तो यह सबको पता है एक छोटा सा इसमें सूत्र होता है जो आप लोग जानते हो भाज जी बराबर भाजक गुड़े भागफल धन सेस्फल वाला वही आप लोग यहां पर लगाएंगे और आ जायेगा यह बताये भागफल को इंगलीस में क्या बोलते हैं भागफल को इंगलीस में क्या बोलते हैं मन्नुतिवारी बहुत देर में आंसार आरा आपका मुझे लग रहा है कि आप पहले कलास से ही देख रहीं तो फिर आप लोग जबाब नहीं देते तो मुझे लगता है न कि मैं फालतू है सबको छोड़के चिलाया जा रहा हूं रात बारा बज़े अरे थोड़ा पहले वत वार है आप Beauty इसको डीवीड स्थे हैं तो हमने यही डीवीडीन फाइंड करना यहां पर यह 16 यह 5 दिया है यह वन दिया है तो आसीदाने की को लिक्यासी आता है समझ में आया ना प्रीती परजापती ठीक है बहुत अच्छे एक और बताईए 110-989 को 270 से भाग करेंगे इसका अंसर जो सबसे पहले बताएगा मान लेंगे क्यों बड़ा सिकारी है चलो सिकारी मतलब बहुत ही तेज बालक है वो या बालिका है जो भी है अब गलत मत समझना तो सेस फल बताईए ए रुक्के बताईए देखते हैं इसका अंसर सबसे पहले कौन बताता है जिनको लग रहा है कि बहुत धीरे धीरे चल रहा है वो बता दें तो हम जान जाएं मान लें कि हां वो पढ़ते हैं यह मोबाइल से भी नहीं होगा ये मोबाइल से होगा है नहीं क्योंकि मोबाइल सेसफल नहीं बताती, नारमल लोगों कि बाकि हाँ जो लोग, टेकनिकल एक्सपर्ट हैं उनकी मोबाइल में सेसफल आ जाएगा वालग बात सेस्पल कितना आएगा इसको भाग करेंगे तो बताओ फटफट असनेहा प्रीती मोहित अन्नू उत्राखंड जी के बित भट जीरो से मैट सीखनी है ए बाबु जीरो से सीखना है न तो आप PVR स्टडी एप डाउनलोड कर लिजिए और एप में जाकरके बड़े प्यार से कोर्स ज्वाइन करिए रात दिन सुबह साम चाहे जब पढ़िए बाकी यूटूब पे हमारे साथ पढ़ने के लिए रात नो बज़े से आईए चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा जो आपका धरम करम है वो करिए जितेंद्र गलत है नेहा कुपता गलत है तीवारी जी मैंने कुछ और पूछा आप मैंने सेसफल पूछा है प्रिया अच्छा तीवारी जी बताएं और आप बैठके देखो बहाँ क्या जमाना है मतलब इनको नंबर नहीं लेना है एक्जाम में बोल देंगी कि भई मन तिवारी जी को नंबर रही दो हमें नहीं लेना है हमार तो बाइक लगा दो ठीक है चलेगा हा साम 4 वजे साम 4 वजे कच्छा 7-8 की मैच चल रहे हैं इनको बेसिक सीखना पढ़िये साम को 8 वजे कच्छा 6 की मैच चल रहे हैं उसको पढ़िये concept वहां सिखाया जाते हैं एक और बताईए छोटा सा एक दमन्दासा एक छोटा सा बताईए सत्मा 32 गुड़े 100 कितना आएगा जल्दी से फटा फट एक सब्द में बता दीजिए जल्दी बताईए फटा फट बताओ इसको रोमन में कैसे लिखेंगे बताईए आठवा नंबर हो गया कुईशन नंबर नौ देखो भाई यहां ट्रिक वालों की जुगार नहीं है यह कमपटिशन की कलाफ नहीं है यहां पर ट्रिक बताएंगे ते इनका खुड ट्रिक लग जाएगी इनको डीटियल में लिखना होगा परिक्षा में काजल गुपता अकमल बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत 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 बहु यह इनका क्या है नाम है भाई यह PVR study कौन है अगे बढ़े हाँ तो रोमन संख्या में 50 को यल लिखते हैं यर फार लॉयन लॉयन फार फ्यार केसी टीम कटरमला नाइन नमबर बताइए यह बताइए कि कैप्टाल यम यह एक रोमन संख्या है ना तो इसको संख्या पद्दती में क्या लिखेंगे बताइए कैप्टाल यम यह क्या एक रोमन संख्या है यह क्या एक रोमन संख्या है तो हम लोग जो लोग पढ़ते हैं अ capital M command क्या होगा मन्नु तीवारी जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे बढ़े गुड बच्चे बढ़े गुड बढ़े गुड साथियों बहुत अच्छे अक्मल जी नेहा गुपता नेहा इतना पीछे चलोगी तो कई से काम चलेगा मतलब यह लोग नौ नंबर का जबाब दे रहे हैं अभी यह छवय नंबर में अरे थोड़ा थोड़ा घिसिक आई है चलिए उमेज बहुत अच्छे बेरे गुड बेरे गुड ठीक है अगला एक सवाल और हमें लग रहा कि बहुत सारे हो गए यह डीलेड वालों के चैप्टर से लेबस पर अधारित है कुश्चन नंबर एक और बता दीजिए 42 186 है इसको आई से गुड़ा करना है 335 से कितने लोग कर लेंगे मोबाइल से नहीं करना इमानदारी से आपको आपके फेबरीट प्रेमी प्रेम काओं की कसम है मोबाइल से नहीं करना चलो क्योंकि आप लोग समझते है इन बातों को बाकी तो नहीं समझेंगे माता-पिता की कसम को नहीं मानते हैं लेकिन उनकी जरूर मान जाएंगे चलिए बताइए मोबाइल से नहीं करना अब अगर इस कसम को भी कोई नहीं मान रहा है तो फिर बात ही अलग है प्रिया जी आपकी first class है हमारी कोशिस है कि आप अंतिम class तक देखें मतलब सभी class देखें चलीए class हम बहुत ही बहतर कर दी हैं पहले से जादा अगर आप देखोगे तो बात्चीत नहीं होती जादा फिर जादा पढ़ाई होती है पहले हमने बहुत गलत किया था बात्चीत जादा होती थी पढ़ाई कम होती थी question number 11 ये बताईए कोई बताएगा गुड़न संक्रिया का करम बिनिमिय नियम इन में से कौन सा है मैं लिख रहा हूँ आप लोग ध्यान देना और मुझे बताना गुड़न क्रिया का करम बिनिमिय नियम कौन सा है बताईए फटा फट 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 बताईए इन में कौन सा है काजल गुपता नरेश असनेहा उमेश इंगलिस्ट सेंटर वह इंगलिस्ट सेंटर नाम क्या आपका मैं भूल गया सायद सत्यम सिंग ठीक है बहुत अच्छे यहनि आप लोग कसमों को मानते हैं का वैसे हम लोग नहीं मानते हैं कहते हैं अगर कस्में सही होती तो सबसे पहले खुदा ही मर जाता आज हैश्यै लोग अक्सर बगवान की कशम खुदा की कशम अल्लाह की कसम ह Kांख के बड़ा गलत कर जाते हैं यहां तक कितने लोग संबीधान की कशम खाके संबीधान की alright बजा रहे हैं तो क्या करेंगे यह सब अपनी अपनी आत्माएं हैं लोगों के अंदर में हैं कोई गलत कर रहा है कोई सही कर रहा है भी भी मतलिक हो यार केवल भी लिख दो चलेगा भी वाला सही है ठीक है भी भी नहीं हाँ तो आगे बताईए गुडण संक्रिया निम्न में से किस नियम का पालन नहीं करती है ध्यान से सुनियेगा और फिर बताईएगा गुडन की संक्रिया निम्न में से किस नियम का पालन नहीं करती है हमारी बातों को गौर से सुनिएगा और फिर बताईएगा ठीक है इसको लिखूंगा नहीं कोईश्चन सिर्फ बोलूँगा सिर्फ बोलूँगा सुनिए गुड़न की संक्रिया निम्न में से किस नियम का पालन नहीं करती है पहला नियम है बितरण नियम पहला है कि गुड़न की संक्रिया बितरण नियम का पालन नहीं करती है दूसरा है साचर नियम का पालन नहीं करती है तीसरा है सन्मत नियम का पालन नहीं करती है चवथा है नानाद्धी जिन में से कोई नहीं गुड़न की संक्रिया निम्न में से किस नियम का पालन नहीं करती है बितरन बंटन नियम, साचर नियम, सनवत नियम यानि इसको क्या बलते है भई एसेस्टिवेटी बला न इसको क्लोजर प्रोपर्टी ये नानाब्धीच सोनी आदो जी तेंदर बोलने नट असनेह अफनेह पढ़ने आई हो प्रोपर्टी ए भाई साहब गुड़न की संक्रिया इन सभन नियम का पालन करती है दिखाया नहीं था मैं दिखाया था न गुड़न की संक्रिया इन सभी का पालन करती है इसका option number D हो जाएगा ये सन्वत नियम है सन्वा नहीं है अरे थोड़ा स्याई बचाना पड़ता है ठीक है D number option सही है तो मुझे लगता है न ये कलास 45 मिनट की हो गई है तो बंद करा जाए थोड़ा revision कर दें जो पीछे पड़ेवा आप लोग सीतल जी बहुत बहुत धन्यवाद दिल की गहराईयों से सारा थैंक्यू आपके लिए अरे नहीं थोड़ा इनको लोग को भी देदे ना बहुत देर से देख रहे चलिए थोड़ा revision करते हैं यह बताईए कि भाई साहब 4040 को रोमन में कैसे लिखते हैं बहुत important है रोमन संख्या इसमें से एक दूई नंबर का पक्का आएगा रोमन संख्या आनी चाहिए चल्दी बताईए नरेस जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको बताईए इसको रोमन संख्या में कैसे लिखेंगे सबसे पहला जबाब आया मन्नु तिवारी जी हम अनुपा मोर्या हम तो अभी आये हो मतलब मैं पढ़ा रहा हूं एक गंटा से कोई मतलब नहीं है यह अभी के आई खापी के लेके बांध के तो अब में दू गंटा पढ़ाऊंगा ठीक है अनुपा मोर्या बहुत अच्छे सोनी आदो बेरी गुड तीस वाले का का होगा भई कि अरे का बता दो क्या होगा अब मैं लिक के मिटा दूंगा नहीं उसी में सब बटाते रहते बताते रहते आदा गंटा बताते रहते इसका होगे आप अगला बताओ इसको रोमन संक्या में है ना यह दसामलों संक्या में कैसे लिखेंगे गरताय नते हैं इसके पहले बहुत कुछ पढ़े हैं भाज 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 भी पढ़ चुके है ना तो कहोगे रोमन है रोमन कर रहा हूं इत्ता देर फे ठीक है ठीक है और बताओ 81 से लेकर के 9090 इसके बीच कितनी अभाज संख्या है जल्दी बताओ इसके बीच में कितनी प्राइम नंबर है बताईए जबाब दीजिए फटा फट बताईए बहुत देर नहीं एक बंदा बताया तुम्हें कुश्चन बदल के आगे बढ़ा तेजबारिस हो रही है भाई कौन से गरह में हो आप लोग दर्ती गरह पे हो कि कहीं आउर आस्मान में मैं 83 से 89 नहीं पूछा मैंने पूछा कितनी है अच्छा वही बता दो सब कितनी है कौन कौन है इसका सबसे पहला जवाब दिया है इनका नाम है प्रिया तिवारी इन्होंने 83 और 87 बोला है बस खाये 83 और 87 और कौन हो नहीं है 89 किस से कट रहा है 89 किस से कट रहा है कोई 83 और 89 बता रहा है ए बाई साहब यह 87 अबाज नहीं है यह लोग कंफ्यूजन में जी रहे है 87 इसके लड़का बच्चा है इसकी फैमली है यह देखो तीन से कटता है यह तीन दुन अच्छा 39 27 रड़वा नहीं है घर दुआर है इसके समझे गए ना देशी भास हम बोलते है 87 अब भाज संख्या नहीं है यह भाज संख्या है जाग रहे हो सो रहे हो गए गड़बड़ा गेना आप लोग देखो मैं बताई देता हूं हुआ गे बतढ़ समय्जिये जो लोग 83 बता रहे हो ठीक है ठीक ठीक है कोसिस करिये भवाई बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बड़ी गुड अब एक सवाल और बताईये अम्य नहीं बताने वाला हूं बताईये लेकिन इसको बताईदेता हूं 81 भाज्य संख्या है क्योंकि यह 3 से completely divide होती है 82 तो है ही तो इसमें 83 हो गया 84 85 84 85 क्या है भाज्य संख्या है 86 भी भाज्य है 87 भी भाज्य है 88 भी है 89 हमें लग रहा है कि भीया दुए यह केवल दो काजल ठीक है प्रीती प्रजापती सत्यम सिंग केवल दो है न यह तीन से कटेगी क्या साथ से तो किसी से ना कटेगी फिर ठीक है और आगे आगे बढ़ें फिर इसी दम पर यह बताओ सबसे छोट का सवाल बाला महत्तव पुरुड है सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन है बताइए सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन है सबसे पहला जबाब वालों का इंतजार है बहुत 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 बेलकम फूल माला के साथ में उनका नाम है इंगलिस सेंटर यह तोड़ा गंदा लाग रहे अकर कोई इंसान का नाम होता तो थोड़ा अच्छा लगता जैसे अनूपा मोर्या प्रियातिवारी नरेस यह दो जारिद दो के बारे में जानते हों यह दो बिवीशन है बिवीशन जैसे रामण की नगरी में बिवीशन जी थे जो स्री राम जी की पूजा करते थे बाकी साब राच्छा थे रामण की पूजा करते थे वैसे यह क्या है दो एक सम संख्या होते हुए भी अभाज्य है मतलब साधी करके भी कुवारा बना है समझे गए न ये क्या है ये सम होते हुए भी क्या है अभाज्य है बाकी और कोई ऐसी संख्या नहीं है जो सम भी हो और अभाज्य भी हो ठीक है अच्छा ये बताए सबसे छोटी भाज्य संख्या सबसे छोटी भाज्य संख्या बहुत इंपॉर्टन कुश्यन है फटा फट बताते जाओ भई सबसे छोटी भाज्य संख्या सबसे छोटी भाज्य संख्या कुश्यन नंबर पंदरा कुश्यन नंबर सोला ये जो वन है न यह भाज्य है कि अभाज्य है यह बताओ अकमल का अंसर सही है अनुपा मौर्या का भी सही है प्रिया तिवारी मानबेंद्र गलत है सत्यम का सही है ठीक है ग्यारा बज गया नहीं अभी बचाया थोड़ा ठीक है भाई वन क्या है यह भाज्य है कि अभाज्य है या फिर ना भाज्य है ना भाज्य है क्या कह रहो अब वन जो है यह भाज्य है या अभाज्य है या फिर कुछ भी नहीं है भाज्य अभाज्य कुछ नहीं है अनामिका चोधर ही आपका नाम है अच्छा शाल सुकला बोल रहे है इसालिल है बहुत सुंदर नाम है कहां से लाय हो जी कोई कहरा दोनों है ए बाई एक कुछ भी नहीं है यह न मेल है न फीमेल है यह थार्ड जेंडर है अइसे जो बजाते हैं समझ रहो ना उसमें से आप देखो समझ लो जो भाज्य संख्या होती उसके लिए कुछ कंडीशन होती है और जो अभाज्य होती है उसके लिए भी कुछ कंडीशन होती है तो यह चच्चा ना भाज्य का कंडीशन मानते हैं ना भाज्य का मानते हैं तो यह बिराजरी से बाहर के यह न भाज्य है नहीं कि हैंक amended तुम को बलाक कर दें या तुमें कगा घरें मताओ साम को साथ बजे रोज चल रहा है चैप्टर नंबर नौ खतम हो गयाँ चैपटर दस कल से चलेगा यह तो क्रिवचा रहा मिनत पूचाता है डाइना से Forenka राइक कोT oke पूंचम यो और बताव ठाः नमबर हें कोड इसकार क्या नबर नहीं है तो एक और क्या पूछने बाला था मैंने मैंने सोचा था कि आपने पढ़ा क्या क्या पहले उसमें से पूंचेंगे लेकिन आप लोग तो मुझे दूसरे लाइन में ले जाने लगया हां हां आजाओ आजाओ जल्दी आजाओ इसमें दो कास्थानी ऐमान क्या होगा पलेस वैलू मैंने बताया है ना थ्री पॉंट फाइब टू में टू का पलेस बैलू क्या होगा जो लोग दो बता रहे हैं उनका गलत है पूरा पूरा गलत है बड़ा सुद्ध तरीके से गलत है मन्नु तिवारी सो गई न अच्छा प्रिया तिवारी जाग रही ठीक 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 बहुत अच्छे बेरे गुड तो भाई सबसे पहला सही जबाब है प्रिया तिवारी का जी तेंद्र जी का भी सही है अफने हाँ हमें लग रहा है ना एक दिमाग पागल हो गया है इको सुनाई भी नहीं पड़ता समझ भी नहीं आता है सत्यम ठीक है तो इसका अंसर होगा भाई साहब टू अपान हंड्रेड होगा या फिर इसे बड़े प्यार फे आप ऐसे भी बोल सकते हो मैंने बहुत अच्छे से तुम्हें समझाया है अच्छा इक बात बताओ वह यह है कि अगर इसमें दसंबलो ना लगाएं तो इसमें दोकास्थानीमान क्या होगा अगर ना लगाएं दसंबलो तो क्या होगा देखिए एक चीज यहां पर में पूरे चैलेंज के साथ बोल रहा हूं अपने प्लेट फरम पे कि अगर आपने डीलेट बीटी सी बई डीलेट का ही पूरा नाम बीटी सी था हमारी सारी कलासे आपने देख लिया पूरा कंप्ल कलास में पड़ो समझाने की पूरी गारंटी हां लेकिन जागते रहो बगल में ठंडा पानी रखे रहो ठंडी हो ही रही है ज्यादा तेर नीन आया तो एक बल्टी है लोड़ लोग पर से थोड़ा बिस्तर उस्तर भीग जाएगा उठाग रख देना बगल में बढ़र के बैठना रहे तंडी वह से नहीं नहीं आएगी नहीं और चलीए वो गया तो भाई इसका क्या होगा और टो अंसर सिर्फ और सिर्फ दो होगा बाकी मैं सब पढ़ाया हूं मुझे एक बात और बताओ भई वो क्या है वो यह है कि 500 इसको रोमन में किस से परदर्शित करते हैं इसको रोमन में किस से लिखते हैं बताइए 500 को रोमन में किस से लिखते हैं अकमल ने बताया डी अकमल गलत है पूरी तरह गलत है आपका मंजू तिवारी सही है सारी मनू प्रिति एफनेहा प्रिया जितेंद्र बहुत अच्छे मानबेंद्र देखो बाई कैप्टल डी होगा अगर आपने इसमाल डी लिखा तो गलत है रोमन संख्या है हमेशा कैप्टल लेटर में लिखी जाती है अगर इनको सिंगल लेटर में यूज करना है तो हमेशा कैप्टल होता है इसमाल नहीं होता उसमें अगर मान लीजिए कि एक चॉकलेट है अभी फरवरी में चॉकलेट वाला ते उहार भी आने वाला है आप सबको बहुत अच्छे पता है ना अभी किसी तरह पतला मोटा हो गया वह अलग बात है लेकिन है चॉकलेट और भाई चॉकलेट एक है और प्यार मोहबबत में इसको तीन लोग खाने वाले हैं कितने लोग खाने वाले हैं एक चॉकलेट में तीन लोग खाने वाले हैं अब इससे ज़्यादा मत सोचना इसके आगे ठीक है चलिए तो ये बताइए मान लेते हैं हम एक पल के लिए कि इतना पार्ट इतना पार्ट कौन खाया भाई किसी का नाम बोल देंगे तो बुरा नहीं मानना चौकलेट हर कोई खाता है इतना पार्ट मान लेते हैं कि मनू ने खाया और अब यह दोनों बचाएं इसके तीन टुकड़े किये गए थे या फिर उसमें वैसे भी होता है ना छोटा-छोटा डेरी मिल्क में तो तीन पार्ट थे मानलो कि एक पार्ट खा लिया अब मुझे यह बताईए कि इस चॉकलेट का कितना भाग मनु ने खाया कितना भाग खाया बताईए कि भिन के रूप में आएगा यह फ्रेक्शन के रूप मैं आएगा नरेश बोल रहे हैं मैं खाया ठीक है मैं नाम भी देख लेता हूं जो बच्चे जुड़े हैं नरेश जी जुड़े हैं अक्षे निमाना और अफनेहा तिवारी मन्नु तिवारी जोती श्रिवास्तो नेहा गुपता मानबेंदर सिंग प्रीति प्रजापती अन्नु सुकला पहुं जागते रहो जागते रो बेतर रहेगा ऐसे सो न जाओ कमेंट करते रहो चलिए बिल्कुल करेक्ट जबाभ है इसका अगर बात करें कितना भाग खाया तो भयाओ एक वटा-3 हम बात कर रहे हैं कि fraction क्या है what is fraction किसी भी संख्या या किसी बस्तू के किसी एक भाग को बताने वाली संख्या को भिन कहते है परिभासा बना सकते हो न किसी संख्या या किसी बस्तू के किसी बिसेश भाग को दिखाने या बताने वाली संख्या को भिन कहते है यह कहीं किताब में लिखी परिभासा नहीं हम बना रहे हैं और बना के यह परिभासा सही है इसको सिद्ध करके भी दिखा रहे हैं हम संख्या तो नहीं लिए पहले बस दू लिए क्योंकि बस दूसे आपको जादा समझ देखो भाई थोड़ा बफरिंग होता बाबू तो कहीं जाना नहीं कभी-कभी थोड़ा बफरिंग हो जाता है तो आप थोड़ा सबर बनाए रखना थोड़ा सबर बनाए रखना इधर देखिए हाँ तो हमने क्या प gray दिखा डिकाया चौकलेट दिखाया एंग्जांपल में इसके तीन पार्ट किये कितने पार्ट किया और उसका कोई एक पार्ट खाया तो जो बचंड वह एक अलग भिंद कि और है न तो यह क्या है fraction समझ में आना भिन क्या वैसे कहीं पूछा नहीं जाएगा भिन क्या है लेकिन आपकी आतमा को तो पता होना चाहिए न कहीं कल को आपके लड़के बच्चे पूछने लगे मम्मी भिन क्या होती है तो तु का बताऊगे यही दुऑ बटा तीन भिन होती सा क्या किसी बस्तु का कि यह कोई एक विसेश भाग को दर्साता है कि सज्जन लोग तेरी क्या कहूं कि बिच बिच में वफरिंग हो जाता है यह बहुत दिमाग डिश्टब कर देता है कि यह बताइए कितना बचा भाई बचा कितना से मन्नु ने तो एक बटा तीन भाग खा लिया लेकिन उसमें बचा कितना है सोच के बताईए जल्दी फटा फट बताईए आगे बात करते हैं मुझे पता है कि बहुत देरे देरे पढ़ा रहा हूं लेकिन थोड़ा सब्र बना के रखिए और दिल थाम के बैठिए और प्यार से सीखिए हड़बड़ी में नहीं हड़बड़ी में नहीं यहां तो जब लोगों का बयक लग जाता है न तब यहाद आता है तब तक हाल आप समल जाएए पहले ही पढ़ लिजिए तो अच्छा है कि सिल्पा केसरवानी गलत है असनेहां गलत है क्यूं आप लोगों का दिमाग घास चरने चला गया कितना बचा यह दो क्यूं बता रहे हो भई हम आखिर यह चौकलेट तो एकट ही था तो एमें से थोड़ा ख भी लिया गया तो दूई कैसे हो गया कि इसके टोटल तीन तुकड़े किये गये थे इस में से दूई टुकड़ा बचा है लेकिन कितने में से बचा है तीन टुकड़ों में से दो बचा है न तो इसको बोलेंगे दूई बटा तीन कितना बचा है दूई बटा तीन अब यह यह हिसाब सही है या गलत है इसको भी हम सिद्ध करके दिखाएंगे कहीं ऐसे न बेवकूब बना रहे हैं रात कर टाइम चलो मैं सिद्ध करके दिखा रहा हूं भाई चौकलेट कितना था बताओ जल्दी कितना था चौकलेट ओनली वन था अब यह मोदी जी की रहली थोड़ इसको दो भाग में एक प्रकार से डिवाइड किया गया है तो दोनों को अगर हम जोड़ दें ऐसे आप समझ लो कोई चीज तोड़ के तो हम नहीं दिखाने वाले तुम लोग को क्योंकि अपना नुकसान नहीं करेंगे यह मार कर मानलो इसको मैंने बीच से मानलो इतने पर समझ मैं है तो वैसे यह जब अलग अलग था दोनों जोड़ेंगे तो वन हो जाना चाहिए देखे क्या यह वन हो रहा है कि नहीं हो रहा है एक भाग इसका एक बटा तीन था खाया हुआ भाग और दूरी बटा तीन बचा है जो सेज भाग दोनों को जोड़िये भाई हर हर बराबर है अभी जोड़ना सिखाऊंगा आगे लेकिन अभी यहां पर देख लीजिए तो तीन बटा तीन बराबर वन बताइए एक आ रहा है ना एक आ रहा है ना यानि सही हिसाब किया था हमने मतलब हमने क्या किया था सही हिसाब किया था जैसे समझ लो कोई भ चोटे कई टुकडे कर दो और फिर उन सभी चीज को एक मिलाओ अगर वो पूरा पूरा आकरती उसकी फिर से बन जाए इसका मतलब आपने उसकी जितने पाट तोड़े थे सब एक में जोड़ दिये और लेकिन भाई अगर उसमें से एक को पाट चुप़े से खा लिए तो फि इसमें हमने क्या किया इनको दो भाग में तोड़ा था जोड़ा तो बना गया यह समझ में यह तो थी छोटी सी बात जब एक चौकलेट में सिर्फ तीन ने खाने वाले थे अब मान लेते हैं कि कुछ फ्रेंड हैं जो बड़े ही प्यार महबत वाले हैं अब वो कुछ भी हो गड़ेश जी का बहुत प्यारा है अब यह लड़ू तो मिल गया लेकिन इस लड़ू को खाने वाला कितना है पहुत सारा दोस्त है एकड़ू मिला है लेकिन अभी यह खाएंगे सब मिला एक कह अब समझना मैं सब का नाम बता रहा हूं चलो यह नाम है पंग मंजू अब यह रवी यह प्रीती अब यह कौन है छोटा सा नाम रख देते मालो चलो यह है यह कौन है तो रेया चलो समझो समझना यह एक लड़ू के कई पार्ट हो रहे हैं ध्यान से समझना यह भिन्न पढ़ रहे हो गड़ित पढ़ रहे हो कभी नहीं भूलोगे लाइप में प पढ़ेगा आईए यह एक लड़ू था मैंने नाम का है लिखा सबका पता है क्योंकि इतना इतना टुकड़ा सब को मिल रहा है भाई है तो एक है लेकिन खाना सब को है मालो की बजरंग बली जी का परसाद है आज मंगलवार भी है तो परसाद तोहर कोई लेता है थोड़ा थोड़ा ही मिल रहा है चलो समझो एक दो 34-56 अब ये ना कहना की पृती का ज़्यादा है इधर मंजू का जादा है क्योंकि थोड़ा लग रहा है ना इनके ओपर भगवान ज्यादा परसन्य इसलिने ज्यादा मिल रहा है अब समझना तो आप मुझे यह बताओ इस पूरे लड्डू का कितना भाग पंकज को मिलेगा बताओं फटा फट बताईए देखते हैं भिन्न के रूप में आप लोग कर लेते हो कि नहीं आएगा तो मैं बताऊंगा इस पूरे लड्डू का कितना भाग पंकज को मिल रहा है यह फ्रेक्शन यह भिन्न आती है तभी कर पाते ह कहते नहीं है कि हमारे पापा जी दुई भाई है जमीन जायदात का बटवारा हो गया तो एक बटा तीन भाग हमें मिला है एक बटा तीन भाग का मतलब कि पापा जी तीन भाई है तो एक कोई पार्ट है अगर भूखंड का उसके तीन पार्ट में बटा है तो एक बटा तीन मिला है मानबेंद्र सिंग बोल रहे हैं एक बटे छे मानबेंद्र जी आपका नाम क्या है आप सच के मानबेंद्र रहे हैं कोई और इसको मिटा दूने लड़्डू वाला आगे चॉकलेट खतम करो हर कोई कोशिस करेगा देखिए सिर्फ एक लोग नहीं पढ़ रहे हैं पढ़ने के लिए सब लोग आयो ना हमारी सकल देखने तो कोई आया नहीं है वसे भी यह बहुत इतने अच्छे भी नहीं है तो कम से कम पढ़ाई तो कर लो कोई बता रहा एक बटा छी ठीक है अच्छा यह बताईए प्रीती को कितना मिला है यह नाम मैंने गलत लिखा ना प्रीती कुछ लोग सोच रहे होंगे देखो नामों लिखना नहीं आता है ढש reviewed, कितना मिला है? शिल्पा, केसर्वानी, ठीक है यानि आप लोग समझ रहे हो ना। प्रीती सही लिखा न? चलिए एकवटोगा सुन्छा सब बता है यह, मैं बताऊँगा। दूसरा सवाल बताईए पहला सवाल तो यह था कि पंकज का कितना हिस्टा है? दूसरा सवाल ये बताइए कि प्रीती और स्रेया बहिए ऐसे गलत है काय लिग तो बार बार इन दोनों लोगों को मिला करके टोटल लड्डू का कितना भाग बनेगा बताईये आपने बताया पंकज का इस पूरे लड्डू का एक बटाचे हिस्सा है बात क्योंकि टोटल इसके छे हिस्से हुए थे उसमें से एक हिस्सा पंकज को मिला था इसलिए हम कहेंगे एक बटाचे लेकिन प्रीति और स्रेया दोनों को मिला करके कितना मिला भाई यह लोग साहली साहली हैं कहीं चलो हम लोग मिल बाटके खाएंगे उदर से जो मिला थोड़ा बहुत ठीक है लाव मेरी बहना हम लोग एक में मिला के खाएंगे तो बताइए वैसे भी लड़कियां कभी खाने की चीज दूसरे में सेयर नहीं करती है वो अलग बात है असनेहा दो बटा छे बता रही मनबेंद सिंग एक बटा पांच भई कहां दिमाग जा रहा है और कोई एनिवन ठीक है मैं बताता हूं ज्यादा टाइम ना लेते हुए देखो भाई प्रीति का एक बटा छे भाग था और इतने भाग इनका भी था तो दोनों लोगों का जो लग गया ना वन प्लस वन दो बटा तीन अब यह तीन नहीं है भाई एक मिनट रुक जाओ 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 दूबटा छे कितना दूबटा छे ना यह कट जाएगा हम कह सकते हैं फाइनल में बटा तीन एक बटा तीन यह दूबटा छे भी आप लोग लिख सकते हो ठीक है तो इस फिगर के अकार्डिंग आप दो बटा छे ही लिखोगे तब ज्यादा समझ में आएगा एक बटा तीन कर दोगे तो कंफ्यूजन हो जाएगा एक बटा तीन नहीं करना इसको काटना नहीं दो है अचा यही बताो से मान लोगी मन जूर रहा इन दोनों का हिस्सा एक में हो जाता है तो इसका मान कितना होगा फोल इंच यह विद दो बटा छे ही होगा ना मने जूर रहा का कितना होगा दो बटा छे होगा तो अब मुझे यह बताईए, बेसिक मैथ स्वाले गुरू जी आप ही बताईए, कि मंजु और सुरेय का अगर हम भाग छोड़ दें तो बाकी जो इन सब का है, रवी, पंकज, प्रीती और ए, ए फार, अंतिमा या अमित, इन सब का कितना है, टोटल मिला के बताओ, कोई बता प्राइबू का हिस्था छोड़ दीजिये, बाकी इन सब का कितना है, इस सीधी सी बात आप गिनलो, एक, दो, तीन, चार, चार लोग हैं, अरे जैसे एक लोग का एक बटाच्छे है, तो बुए लोग का है, तो बुए बताच्छे हो जाएगा, तीन लोग का है, तो तीन ब आयात यानी हिसाब गलत है तो ये छे बटा छे फाइनल में वन आएगा यानी सही पूजा यादो मन्नुतिवारी बहुत अच्छे कोशिस कर रहे हो आप लोग ना सोना नहीं जिनको ज्यादा नीद आरी ठंडा पानी रखके बैठो एक लोटाम भरके और थोड़ा देर पे न और फिर पोछ लेना फिर बैठ जाना आराम से फिर देखिए कि नीद नहीं आएगे लेकिन हाँ पानी ठंडा होना चाहिए अच्छा समझ रहे ना हम चले फिर हां तो यह आप लोग समझ रहें लेकिन हम इसमें कुछ जादा घुश जा रहें बिन में इतना जादा इसमें जरूरत नहीं थी चलिए अब उपर आते हैं हम बिन क्या है अभी तक आपने सिर्फ यही सीखा वाटिज फ्रेक्शन मैंने आपको 10 मि नियद बिन क्या है लेकिन उमिद है जो दिल से देखा होगा वो कभी लाइफ में भूलेगा नहीं कि भिन क्या है है ऐसा मुझे नहीं लगता कि आपने कभी पढ़़ा रहा होगा असा नहीं कि मुझे बहुत ज्यादा आता है लेकिन मेरा मतलब ये कि इतना ज्यादा डीटियल में इतना बड़ी छोटी सी चीज कोई बताना नहीं चाहता है इतनी छोटी बात को कोई इतना डीटियल में नहीं बताना चाहता है in the new नहीं आ रही किसी कोर्थ हो मेंदे न दिल में करार वाली बात हो जाएगी तब तो यह बाई अच्छा वेक लगाए ना भी कहली में रिजल्ट आया था था हिं यह मुझे लग रहा वेक है कि हाथ तो हब क्या करना है भिन्न समझ गये क्या है पहले तो हम बिन्न का जोड़ घटाना सीख लें क्या नहीं चलिए अब इसके बारे में और आगे अध्यान करते हैं जैसे यह इसी रूप का होता आपको पता ही है इसमें एक टिक इंती ऊपर होती एक नीचे होती है भाई यह पढ़ा पढ़ाई लिखाई इनको हटाओ जल्दी से यह पढ़ाई लिखाई को अटाओ यह तो बड़ा खतरनाक निकला रहे तुट तो भाई कहां से आ गया यह इसको अटाओ एकदम से अटाओ पर्मानेंट चलो ठीक है तो भाई क्या है उपर जो होता वो अंस होता है नीचे की गिंती हर होती है ठीक है इसको नुम्रेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं भाईया नुम्रेटर बोलते हैं इसको डेनु मिनेटर बोलते हैं इंगलीस हमारी सही होगी इसकी कोई गारैंटी नहीं लिकिन हिंदी सही है वह से भी मां इंगलीस गलत नहीं लिखता हूं सहरीलिक tomatoes यह अंसबर हर हो गया तो आपने सीख लिया भिल्ड क्या है ? विपल्ड के दो इससे वह मने दिखा दिया अब बात करते हैं भिन्न के प्रकार क्या बात करेंगे अच्छा पहला पहला इसलिए नहीं नहीं आ रही ठीक है ठीक है पहला पहला में नहीं नहीं आती ठीक है भिन्न के प्रकार यहनी type of fraction मुख्य रूप से इनके जो परकार है मैं सिर्फ उतने ही बात करूँगा जो आपके काम का syllabus में है 6 परकार दिया गया है हम यहाँ पर सिर्फ 6 परकार की बात करेंगे ठीक है लिख लिजिए बिन मुख्यता 6 परकार की होती है 6 परकार की होती है परकार इधर साइड में डालिए यह टाइटल लिखिए ठीक है भाई पढ़ाई लिखाई बेटा अगर देख रहे हो न अब बेटा हो की बेटी हो की भाई हो की भावी हो कौन हो मुझे तह नहीं पता है तो आप पढ़ लीजी अच्छा है ऐसे नहीं हम चार लाख लोग को चरा रहे हैं तुम सोचे कि हम आके ही ही कर लेंगे लोगों को डिश्टब कर देंगे तो देखो तुम डाउन हो गए ना आराम से कि उतनी वेवस्था तो रहती ना हमारे पास क्योंकि तुम्हारे जैसे ऐसे लोग बीच बीच में आ जाया करते हैं कभी कभी चलिए आगे बढ़ें लिख लिए आपने हाँ भिन्न के परकार में लिखिए सबसे पहला भिन्न के परकार मुख्यता छे परकार के होते हैं इसको लिख लीजिए मुख्यता छे परकार के होते हैं नंबर एक, उचित भिन्न, मारकर थोड़ा कम चल रहा है क्या, नंबर एक उचित भिन्न, नंबर दो अनुचित भिन्न, थोड़ा थोड़ा बताएंगे और सिखाते जाएंगे, अनुचित भिन्न, देखिए यह परिच्छा में आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मान लोग फ्रेक्शन दे दिया जाएगा, उसमें पूछ लिया जाएगा कि इसमें कौन उचित भिन्न है, कौन अनुचित भिन्न है, तो आपको छाटना होगा, उचित भिन्न को प्रापर फ्रेक्शन बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, प्रापर फ्रेक्शन, इसको बोलते हैं, इंप्रापर फ्रेक्शन, क्योंकि यह क्लास, कुछ ऐसे कंडिटेट देखते हैं, जो हिंदी भासी राजे से नहीं है, तो इंगलिस होने से उन्हें समझ में आ जाता है तो थे तो भाई अब देखेंगे उचित भिन्न क्या है यानी प्रॉपर फ्रेक्शन होता क्या है इसके बारे में देखेंगे और उसके बाद में इंप्रॉपर वाले में चलेंगे ठीक है तो कोई बताएगा कि proper fraction क्या है अनु सुकला बताईए अनु सुकला मतलब अनुसका सुकला क्यों मैं सही सोच रहा हूँ कि गलग हाँ कुछ लोग के नाम साट कट में होते हैं चलिए ठीक है देखते हैं proper fraction क्या होती है वो fraction या वो भिन जिसका उचित का मतलब complete है वो proper है ठीक है उसमें कोई समस्या नहीं जिसका हर बड़ा हो अन्स्व छोटा हो मतलब निच्चे की गिंती बड़ी हो उपर की छोटी हो समझ रहे हो ना देखिए वो क्या है proper fraction है कैसे एक्जामपल अगर मैंने लिखा तीन बटा साथ तो यह प्रॉपर फ्रेक्शन है लेकिन अगर इसको पलट दिया भाई साथ बटा तीन तो यह इंप्रॉपर हो गया ठीक है उचित भिन्न का मतलब कि उसका अंस छोटा हो हर बड़ा हो कोई और एक्जामपल बताएगा अफनेहा जी बिल्कुल ठीक है बहुत अच्छे सुजीत कुमार बेरी गुड नौ बटा पांच नहीं पांच नहीं हो सकता है कभी हो नहीं सकता है तेरा 28 बटा 33 लिख लीजिए यह सभी प्रॉपर फ्रेक्शन है परिभासा जो लिखना चाहिए लिख ले ऐसी भिन्न जिसका अंस छोटा वा हर बड़ा होता है वो उचित भिन्न या प्रॉपर फ्रेक्शन कालाती है ठीक है यानि हम ऐसे बोल सकते हैं नूम्रेटर इस ग्रेटर देन डेनोमिनेटर यह क्या उती प्रॉपर फ्रेक्शन कालाती है उसी के जैस्ट आपोजिट बात करें अनुचित भिन्न में इसमें इसी के उल्टा सब होता है यह इनके पडोसी पटिदार हैं इनसे बड़ी जलन रखते हैं होता नहीं गावाँ में या सहर में भी कुछ ऐसे प्राणी हैं अब तक तो आवरतों में ही होता था पुरुसों में भी होते हैं जो एक दूतरे की चुंगली करते हैं सोचते हैं कि बढ़ोसी के घर में लड़ाई होगी तो उन्हें थोड़ा कलेज्य को ठंड़क मिलेगी को सकता है तुम्हारा बुद्धी काम करें जहां लग रहे ना करें तुम्हारा क्या होगा यह सोच और इफले किसी का बुरा नहीं करना चाहिए एक माचिस की तिली होतीनी से जलाते हैं वो सब कुछ जला देती है लेकिन वो उसमें खुद भी जल जाती है पता है न आप लोगों को तो अगर कोई दूसरे के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा है न तो उस मुसीबत में पहले कुदर डूपता है तो इसलिए अच्छा करें और देश समाज को भी आगे बढ़ने दें ऐसा हमारे साथ कई बार हुआ इसलिए बोल रहा हूं इसमें हो सकता है वो प्राणी देख भी रहे हूं तो समझ जाएंगे उनी को बोल रहे है ठीक है यह हो गया इसमें कुछ इग्जामपल देखिए ये सभी इंपरापर फ्रेक्शन है ये क्या है इंपरापर फ्रेक्शन है हो गया इनको लिख लिजिए तो मैं इनको मिटा देता हूँ खुसी राम ठीक है सेर हर से बड़ा या बराबर हो हर से बड़ा या बराबर हो हाँ ठीक है अगर हर से बड़ा या बराबर हो तब भी वह वह होगा ठीक है उसकी बात फिलहाले हां नहीं कर रहे हैं क्योंकि जितना इसमें है उतना ही हम लोग पढ़ेंगे और इसके बारे में अभी पढ़ें तो हम बहुत कुछ है proper fraction के बारे में लेकिन हमें सिर्फ इतना ही पढ़ना है जितना बता रहें तो इसलिए हम इसकी बहुत जादा गहराई में नहीं जाएंगे नहीं तो जैसे मैं भिन पढ़ाया 20 मिनिट में वैसे इसको समझाने बहुत टाइम लग जाएगा ठीक है तो अब बात करते हैं हम दो भिन्न हो गई कोई मुझे प्रॉपर फ्रेक्शन का ये कि जांपल बताएगा जल्दी से बताइए अगली तीसरी बिन्न है भाई बेउतकरम भिन्न क्या है बेउतकरम भिन्न जिससे बोलते हैं रसी प्रोकल फ्रेक्शन कि इसकी स्पेलिंग बड़ी अजीव टाइब का है अप्रेक्षन लखी स्पेलिंग भाई गुरू जी ठीक है चलिए बेउतकरम भिन्न क्या है भाई ये अपने में कुछ नहीं होती है एक दूसरे की ही सहायता से बनती है जैसे मैंने लिखा यहाँ पर 9 बटा 5 वो भिन्न कोई भी हो सकती है उचित या अनुचित कुछ भी हो सकती है इसकी बेउतकरम भिन्न क्या होगी 5 बटे 9 यानि ये फ्रेक्शन दिखाने के लिए हमें कोई फ्रेक्शन दी हुई होनी चाहिए अपने में कुछ नहीं होती है नहीं ये किसी की सहायता से ही बनती है जैसे उचीत भिन अगर कोई पूछे तो तुम्हें एक एक जामपल बता दोगे अनुचीत भिन पूछे तो अपने प तो से पूछो कितने का पहड़ा सुनाओ पहड़ा तो बहुत सारा होता है ठीक है अगला क्या है संचिप्थ भिन्न जब किसी भिन्न के आंसर हर दोनों में एक हो संचिप्थ भिन्न या फिर उसे एक परकार से सिंपलिफाइड फ्रेक्शन भी कहते हैं कि संचिप्त भिन्न जानते हो क्या होता है एक ऐसी भिन्न जिसमें और भी कोई परकार का कि सिंपलिफिकेशन ना किया जा सके उसे संचिप्त भिन्न बोलते हैं यानि वह अपनी हल करने की अंतिम चरण तक हल हो चुकी है पहले से कोई एक्जामपल बताईए अगर आपको पता है कि संचिप्त भिन्न मतलब फ्रेक्शन इन लोवेस्ट फार्म फ्रेक्शन इन लोवेस्ट फार्म कोई बताएगा इनिवन भाई आप लोग किताब उताब लाइके बैठे हो का साथ बटा पांच पांच बटा साथ काजल गुपता बहुत अच्छे प्रीती प्रजापती बेरी गुड चलिए देखो भाई संचिप्त भिन्न क्या होती है जैसे कोई ऐसी फ्रेक्शन समझना अंतर समझना जैसे मान लेते हैं मैंने लिखा चार बटा यहां पर मैं लिख दूंग का चौबीस चौदा बटा चौबीस आप समझना थोड़ा समझना मैं क्या बताने वाला हूं बताओंगा बताओंगा आपने हां इंतजार करिए थोड़ा सा इसमें देखिए यह संचिप्त भिन नहीं है यह संचिप्त भिन नहीं है क्योंकि इसको अभी हम और सिंप्लिफाई कर सकते हैं अभी हम कर सकते हैं इसको इसको दो से काटेंगे तो दो सते चौदा इसको दो से काटेंगे तो बारा लेकिन अब इसको आगे कुछ नहीं किया गव्यूर्व इसको मैं यह तोड़ने वाला नहीं हूँ इधर देखिए तो ये क्या है भाई ये संचिप्त भिन्न है लेकिन ये संचिप्त भिन्न नहीं है समझ गए ना ये संचिप्त भिन्न है ये संचिप्त भिन्न नहीं है ठीक है उसके बाद क्या है मिस्रित भिन्न इसमें सम्तुल्ल भिन्न इन्होंने दिया ही नहीं है लेकिन मैं बता देता हूँ आप लोग पूछे हो तो मिस्रित भिन्न के बाद बताएंगे संचिप सम्तुल्ल वाला बताएंगे जिसे इक्वालियंट फ्रेक्शन बोलते हैं कि कि थिक यह को अगला ढूलिए मिसरृत भिन्न देखिए सब लिखते जाईए लिखते जाईए लिखते जाईए मिसलित भिन्न फटा-फट लिखिए देंग यह कलास्ना मैं पूरे दिल से पढ़ा रहा मैंने एक भी बार नहीं देखा कि कितने लोग देख रहे हैं देख अक्सर होता था बहुत कम लोग देख रहें मैं नहीं पढ़ाने वाला हूं मैं नहीं पढ़ाऊउँगा ऐसा मैं करता था अगर है तो Like करी अ कलास को और Share कर दिया करिये यह आपकी जिम्मेधारी भी है ह। ठीक है देखिए मिश्रित भिन्न क्या होता है Mixed Fraction क्या है है अट्चुली यह जो है ना इंप्रॉपर फ्रेक्षन का छोटका बेटा है इंप्रापर फ्रेक्शन से ही मिस्रित भिन्न बनती है इंप्रापर फ्रेक्शन होता था ना कि जिसका अंस बड़ा हो और हर छोटा हो ऐसे होता था ना तो मिस्रित का मतलब क्या है इंगलिस में मिच्चर बोलते हैं या देखो मिच्चर हो गए मेरे हाथ में मिक्चर का मतलब जिसमें कोई चीज मिलावट हो आप को ऊगे यह तो टन है कि यह तो प्रीक्शन है फिर के इसमें कान सी मिक्चर है यह कोई दूद्ध थोड़ी एक पानी डाल दियो तेल थोड़ी है कि इसमें कोई केमकर डाल दियो इसमें कौन मिच्चर है इसमें भी मिच्चर है आजकल दुनिया में कुल हर जगा मिच्चर है मिच्चर है यहां तक कि जानवर में भी वो क्या वोलते हैं उन्हें दो बराइ कैसे देखिए जैसे हम माल लेते हैं कि पंदरा में साथ से भाग करेंगे तो साथ दूना चौदा गटाने पर वन आया ना भाई भाग कितनी बार गया दो बार ना तो जितनी बार भाग गया यह संख्या मुग्त हो गई यानि हम इसे ऐसे लिख लेंगे लेकिन अभी इसमें सेस्पल वन बच रहा है और साथ क्या था भाजक था यानि कहने का मतलब अभी साथ से वन में भाग करने का दाइत तो है इसका कर्तब है तो इसे हम एक बटा साथ लिखेंगे अब यहाँ पे समझना यहाँ पे समझना यह एक पूर्ण संख्या है दो क्या है यह पूर्ण संख्या है लेकिन यह एक अपूर्ण संख्या है यह पूर्ण संख्या नहीं है यानि कि पूर्ण और अपूर्ण संख्याओं के मिक्चर को ही मिस्रित बिन बोलते हैं जिसे हिंदी देशी भासा में दुई सही एक बटा साथ पढ़ेंगे थोड़ा आवाज में तेज कर दे रहा हूँ अगर आवाज फटेगी तो बता दे ना कि यहां गड़बड हो रहा है भाई कलास को लाइक जरूर करिए तुरंत बहुत बड़ा पाप लगेगा बहुत दिल से पढ़ा रहा हूं रात में और आप लोग लाइक नहीं करोगे न कुछ गडबड हो जाएगा फिर मतलब समझ रह पढ़ना पड़ेगा पढ़ना भी पड़ेगा साथ में चलो हो गया यह ठीक है तो आप समझेगे मिश्री दिभिन्न क्या है कोई और बताएगा इसका कोई जम्पल और कोई उधारन बताएगा भाई और भी ले लो उधारन जैसे पांच सही एक बटा साथ नो सही तीन बट कि आठाराच साई तीन बटा यह तो आप लोगों से कोई सिकायत होई नहीं सकती है सिकायत तो उन से जो नहीं तो नहीं सुन रहे और सुनना भी नहींचा थे तो होगे आप समझ गए ना मिश्रित भिन्न हाँ मिश्रित भिन्न को आप ऐसे भी कह सकते हो इंप्रॉपर फ्रेक्शन का एक्जाम्पल बता के भी दे सकते हो क्योंकि वो भी एक परकार से मिश्रित भिन्न ही होती है अभी अफनेह जीने पूछा था समतुल भिन समतुल भिन ये तो इसमें नहीं है हमारे पास में जो है लेकिन मैं बता दे रहा हूं इसे इक्वालियंट फ्रेक्शन बोलते हैं इस पेलिंग सही है कि नहीं मुझे नहीं पता है इंग्लिस में equivalent fraction बोलते हैं ठीक है यह ड्राक्टर वाली लेंग्वज है equivalent fraction क्या होती समझे लो इसके लिए भी पहले कोई fraction पता होनी चाहिए मतलब कोई भिन पता होनी चाहिए ठीक है संदीप पाल पाल जी नंबर नीचे स्क्रीन पे चल रहा है उस पे contact करिएगा और वैसे इंक्वारी के लिए अपने कालेज नहीं है आप अपने कालेज में बात करिए जो आपको सामान जनकारी होगी कालेज वाले बताएंगे क्योंकि इस देश में सिच्छा के बारे में किसी को नहीं पता है पेपर कब होगा नहीं पता है रिजल्ट कब आएगा नहीं पता है 2022 का चुनाओ मार्च में होगा रिजल्ट भी मार्च में ही आएगा मुख्यमंत्री भी मार्च में बनेंगे यह पता है यूपी का साथ पंजाब अगर हमें भी चुनाओ है तो वाई इस देश में अगर आप इलख्शन के बारे में बात करते हो तो ठीक है सबको पता है कब चुना होगा और कब रिजल्ट आएगा कब मज Glenn Kutraak किसी को ने पता कुछ कि चलि आगे बात करें इसका समतुल भिन कैसे निकालते हैं इसका सम्तुल भिन निकालने के लिए हम इसको किसी एक निश्ची संख्या से आंस और हर में या तो गुड़ा कर दें या भाग कर दें ठीक है यही होती है क्या सम्तुल भिन होती है ठीक है क्या होती है सम्तुल भिन होती है तो मांन लेते हैं 3 बटा 7 की हमें सम्तुल भिन निकालना है तो भाई साहब 3 बटा 7 को हम 2 से गुड़ा करेंगे उपर नीचे तो यह 6 बटा 14 आएगा यानि हम कह सकते हैं इसकी जो सम्तुल भिन है 6 अपान 14 है आया समझ में सभी को किसी को कोई डाउट नहीं न तो आप लोग मुझे एक बात बताओ मैंने लिखा आठ बटा चौविस और इधर मैंने लिखा और इसे कईसे एक मिनट रुक जाओ इधर मैंने लिखा एक बटा तीन सभी लोग हाँ या नामे जमाब देना क्या आठ बटा चौविस की सम्तुल भिन एक बटा तीन हो सकती है बताइए हाँ या नहीं क्या एट अपान टॉन्टिफोर की इक्वालियंट फ्रेक्शन वन अपान थरी हो सकती या नहीं बताओ जल्दी फटा फट बताओ दाओ दोड के बताओ क mówi क शत पाउसिबल है या नहीं बताओ कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ कीए बिना यू यू ही फिरी में जय़ेकार नहीं होती भाई कोशिस करते रहुँ दे庭वाबु又 Sum fresh Yeah Sam भगवान से बड़ी पराथनह करते हैं कि भगवान, अब मेरी साधीन, मेरी वाली के साध ही कराना तो देखो यार भगवान नहीं करते ये सब अगर तुम अच्छा करम करोगे नौकरी नौकरी अच्छी पा जाऊगे अच्छा पना सिस्टम बना लोगे तो खुदी हो जाएगी और नहीं तो वगवान तात नहीं देने वाले सबसे पहला इसका जबाब जो दिया था उनका नाम है संदीप पाल मनबेन सिंग गोपाल कुमवत ठीक है? और भी लोगों ने बताया है करेक्ट आंसर है यह हो सकता है क्योंकि Aquí recipient fraction या समतुल भिन निकालने के लिए किसी भी friction में या तो किसी निश्चित संख्या से दोनों में नीचे उपर भाग कर दें यह गुड़ा कर दें दोनों इस्थिपी में समतुल भिन निकल जाती है तो इसमें क्या किया गया था? नीचे उपर आठ से भाग किया गया था आठेक कमाठ आठ तरिक चोवीज समझ रहा है हो ना तो सभी समझ गया आगे क्या है संचिप्त भिन हो गया यह समझ गया कि नहीं पहले बताओ हाँ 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 और भाई कि लाई कोई करो क्लास को यार ऐसे मज़ा नहीं आती देखिए आप लोग अपने कॉलेज के गुरूप में सेर कर दीजिये क्लास को सब्ता में सोमवार मंगलवार बुधवार मैं तीन दिन पढ़ाता हूं अगर आप लोग क्लास में सव दो सो बच्चे लाइब लाने लगे स आप लफ ना तो मैं सब्ता में सात दीन के बदल्जे आठ दिन पढ़ा दूं को गये आठ दिन कैसे संडीगों को। दो कलाथ दे दिया करूं लेकिन हां आप लोग सेर करते नहीं मैं क्या कर नूं मैं देर करता नहीं देर हो जाती है देखो कुछ लोग आये हैं अभी आये हैं कुछ लोग चलिए तो सभी को समझ में आया गोलू तीवारी पक्का आया ठीक है थोड़ा भी कच्चा ना रहने पाए जिनको थोड़ा कम आया न वो देखते रहें अभी पूरा पक्का हो जाएगा तो आपने क्या क्या पढ़ा भिन्न क्या होती पढ़ लिया भिन्न के कितने परकार होते हैं पढ़ लिया और उन परकारों की क्या विस्ष्था है क्या परिभासा है ये भी पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया परिभासा तो सभी लिख लोगे मैंने बताया ना उसी आधार नहीं लिख पाएंगे तो सुन लीजिए समतुल बिन्न किसे कहते हैं जब किसी बिन्न के अंस और हर में किसी एक निश्ची संख्या से गुड़ा या भाग किया जाए तो प्राप्त होने वाली बिन्न उस बिन्न की समतुल बिन्न कहलाती है जब किसी भिन्न में अंस और हर दोनों में एक निश्ची संख्या से गुड़ा या भाग किया जाए तो प्राप्त नई भिन्न पुरानी वाली या पहले वाली भिन्न की सम्तुल भिन्न काला दी है कि भीना पन्मार प्रीअ है आपको पता अधा कलाफ नहीं होगी काय नहीं होगी आज कौन सा इन है आज तो मंगलार है जिसे बोलते हैं इसके बारे में मुझाता कुछ नहीं बोलोंगा थोड़ा बताई देता हूँ कोई पूछ लिया नहीं तो बताने वाला नहीं था यह बड़ी खतरनाक है इसके बारे में मुझे भी बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आता है बड़ी खतरनाक होती है इसको डीटियल में पढ़ाएंगे आपके यह सिलेबस चैप्टर में कहीं जल्दी इससे सम्मनित कुछ आएगा नहीं जल्दी कुछ आएवाएगा नहीं हाँ लेकिन अगर कहीं इस रूप का आगे तो बता देना ये बीतत भिन्न है बस आप सिर्व इतना बता देना ये क्या है बीतत भिन्न है यहां पर कहीं प्लस वाले की नीचे यहां पर कहीं क्या होता पता है अजीब टाइब का होता भाई यहां पर प्लस होता है हां और इसके नीचे एक होता है वो तो मैं लिखा आई था इसके नीचे फिर वन होता है और यह वन होता है एक मिनिट यह थोड़ा थोड़ा इदर को खिसकती जाती है यह ऐसे ही बनती इसे क्या बोलते हैं बीता तभी न बोलते हैं यह बड़े अजीव टाइप क्यों होती है देखते जाओ मैं लिख रहा हूं ठीक है मुझे दो लाइन खीचा दोनों के नीचे एक एक गिंती लिख दिया अब फिर क्या करेंगे इसके नीचे वन लिखेंगे और फिर पलस और फिर ऐसे लाइन खीचेंगे समझते चलिए ठीक है बनापां वन इसके नीचे और फिर नीचे ऐसे टूए वण प्लफ है यह क्या है बीतत भिन्न वोती बड़ी खतरनाक होती है मतलब ऐसे आजीव टाइब क्यों होती है इसको समझाएंगे तो कुछ लोग भाग जाएंगे कुछ लोग सो जाएंगे और कुछ लोग पता नहीं कहां कहां चले जाएंगे इसे लंगली भिन कहते हैं हां क्लास कल्भी होगी सबता में तीन दिन होती है कितनी बार बताऊं मंडे ट्यूज दे और बेड़ने जिनको साथो दिन पढ़ना है वो PBR study app में जाके जोईन कर सकते हैं पर वो साथो दिन पढ़ सकते हैं और कई कलासे होती दिन भर में ठीक है आप यह भी कर सकते हो इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं जाना है इतना समझ लो ऐसे उल्टा पूल्टा दी गई होगी तीन चारी स्टप में तो जान लेना वह बितत बिनने बस सिर्फ इतना जान ल